Hello dear students, अपने लास्ट लेक्चर के अंदर ऑक्जी एसिड्स, ऑक्जी एनायंस वगैरह को स्टडी कर रहे थे और हम लोग कार्बन फैमिली तक ये कर लिए थे। अब अपने पास एक फैमिली और बच रही है, बोरॉन फैमिली, ठीक है, तो उसको जल्दी से कवर कर लेते हैं। बोरॉन फैमिली के ऑक्जी एसिड्स वगैरह को जो है वो जल्दी से कवर करते हैं, ठीक। तो आप लोगों को पहले ही बताया जा चुका है कि H three B O three जो है, ठीक है, ये बोरिक एसिड है। और इस बोरिक एसिड में से अगर मैं पहली बात तो वाटर डायरेक्ट निकालता हूँ तो मेरे पास एच बी ओ टू बनेगा, ये मेटाबोरिक एसिड है, ठीक है। और अगर ये मेटाबोरिक एसिड है तो इसका जो आप लोग बोरिक एसिड नाम लिख रहे थे वो अधूरा नाम है, इसका पूरा नाम क्या होगा, ऑर्थोबोरिक एसिड होगा, ठीक है। और अगर आप लोगों को B O three three minus anion का नाम लिखना हो तो आप इसका नाम दोगे ऑर्थोबोरेट, ठीक है। क्यों ऑर्थोबोरेट दोगे, क्योंकि इक लगा है और इक के लास्ट में अगर इक लगा होता है तो एनायन के नाम पे एट लगा देते हो। <clears throat> ये जो होगा इसके करस्पॉन्डिंग आप लोग बी ओ टू माइनस बनाओगे, इसको आप लोग नाम दोगे मेटाबोरेट, ठीक है। तो ये ऑर्थोबोरेट हो गया, ये मेटाबोरेट हो गया, ठीक है। कल को सोडियम मेटाबोरेट का फॉर्मूला आपसे पूछा जाए तो आप लोग एक दूसरे की शक्ल नहीं देखोगे, बस सीधा सा बोलोगे सोडियम मेटाबोरेट क्या हो गया, N A B O two, ठीक है। बी ओ टू पे माइनस, एन ए पे plus, N A B O two sodium metaborate इसका फॉर्मूला हो गया, ठीक है। इसी के बजाय अगर आप लोगों से सोडियम ऑर्थोबोरेट का फॉर्मूला पूछा होता, ठीक है, तो सोडियम ऑर्थोबोरेट का जो फॉर्मूला होगा वो N A three B O three होगा। ये नाम आपको अक्सर inorganic chemistry वगैरह में, एनालिसिस ऑफ कंपाउंड्स वगैरह में सुनने को आ जाता है, सोडियम मेटाबोरेट, ठीक है। ये क्या होगा आपके पास, N A B O two होगा, ठीक है। चलो इसके ऑक्जी एसिड की स्ट्रक्चर की अगर बात करें <clears throat> तो एच थ्री बी ओ थ्री की तो बहुत ही सिंपल सी स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। एच थ्री बी ओ थ्री की स्ट्रक्चर क्या होती है, बी जो है बोरॉन के साथ एक ओ एच ग्रुप, दूसरा ओ एच ग्रुप और तीसरा ओ एच ग्रुप, इस पे तीन ओ एच ग्रुप लगे होते हैं। इसकी जो हाइब्रिडाइजेशन है बोरॉन की वो एस पी टू होती है, और बोरॉन के अबाउट जो इसकी ज्योमेट्री है ऑक्सीजन ग्रुप की वो ट्राइगोनल प्लेनर होती है। ऑक्सीजन ग्रुप जो होते हैं बोरॉन के अबाउट वो ट्राइगोनल प्लेनर फॉर्म में होते हैं, ठीक है। अच्छा, एच थ्री बी ओ थ्री जो है, ठीक है, इसमें ये तो आपको पता ही है कि boron has incomplete octet, boron has incomplete octet, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात आप लोगों को एच थ्री बी ओ थ्री के बारे में क्या ध्यान रखनी होती है, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एच थ्री बी ओ थ्री, ठीक है, H three B O three is a weak acid, ठीक है, H three B O three is a weak acid. एक एच थ्री बी ओ थ्री एक बहुत ही वीक एसिड है, ठीक है। और सबसे मज़ेदार बात क्या है एच थ्री बी ओ थ्री की, ठीक है, कि it is not a proton donor, ठीक है, it is not a Proton donor. ये अपने आप में एक प्रोटॉन डोनर है ही नहीं, ठीक है। ये अपने आप में H प्लस देने वाला एसिड ही नहीं है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है बोरिक एसिड की, एच थ्री बी ओ थ्री की, ठीक है, कि ये H प्लस नहीं देता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। एच थ्री बी ओ थ्री एक वीक एसिड है, अच्छी बात है, लेकिन <clears throat> इसके साथ साथ it is not a proton donor. ये प्रोटॉन देने का काम नहीं करता है, ये प्रोटॉन डोनर नहीं होता है, ठीक है, बल्कि ये क्या होता है, it is a, it is O H minus acceptor, O H minus acceptor. ये जो होता है ओ एच माइनस एक्सेप्ट करता है, O H minus x, O H minus acceptor होता है, ठीक है। ये ऐसा नहीं करेगा कि एच थ्री बी ओ थ्री जो है वो आयनाइज होगा और हमें एच प्लस मिल जाएगा और बी ओ थ्री माइनस मिल जाएगा, ऐसा नहीं करेगा ये, ठीक है। बल्कि ये क्या करता है, एच थ्री बी ओ थ्री, ठीक है, या इसको आप लोग क्या लिख सकते हो, बी ओ एच का होल थ्राइस, स्ट्रक्चर में भी वही चीज़ छुपी हुई है। ये क्या करता है, ओ एच माइनस एक्सेप्ट करते हुए B O H whole four minus बनाता है। क्यों एक्सेप्ट करता है? क्योंकि ऑक्सीजन के पास जो लोन पेयर है, ठीक है, इसको ये अपने वैकेंट ऑर्बिटल में, क्योंकि इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसके पास वैकेंट पी ऑर्बिटल है, तो उस वैकेंट पी ऑर्बिटल में ऑक्सीजन से लोन पेयर एक्सेप्ट करते हुए ये अपना ऑक्टेट पूरा करने की कोशिश करता है, ये B O H four minus बनाता है, ठीक है। तो ये इसकी खासियत है, B O H four minus बनाता है। ये ओ एच माइनस एक्सेप्टर होता है, एच प्लस डोनर नहीं होता, ये एक बहुत ही वीक एसिड होता है, ठीक है। तो आपके सामने बोर्ड पे जो चीज़ें लिखी हुई है जल्दी से उसको उतारो, क्योंकि मैं इसे कुछ हिस्से को साफ करने जा रहा हूँ, कुछ और बताना है। <laughs> वीडियो पॉज कर लो और जल्दी से उतार लो। एक question H three B O three से रिलेटेड एग्ज़ाम वगैरह में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, और उसको अच्छे से समझो, सुनो, ज़रूरी पार्ट है, ठीक है। क्या, in presence of, in presence of certain acids, uh, sorry, certain, uh, species like, like ethylene glycol. Ethylene glycol क्या होता है? इथाइलिन ग्लाइकोल होता है आपके पास C S two O H, C S two O H, ये डाइओल है, ठीक है। इथाइलिन ग्लाइकोल और ग्लिसरॉल, ठीक है, ग्लिसरॉल की प्रेजेंस में या इथाइलिन ग्लाइकोल की प्रेजेंस में, ठीक है, acidic strength of, acidic strength of H three B O three increases. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ आप लोगों को, ध्यान रखोगे, ठीक है। ग्लाइकोल की प्रेजेंस में, ग्लिसरॉल की प्रेजेंस में एच थ्री बी ओ थ्री जो एक बहुत ही वीक एसिड होता है, इस वीक एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ ग्लाइकोल की प्रेजेंस में इंक्रीज कर जाती है। Acidic strength of H three B O three increases, ठीक है। उसका कॉज क्या है, क्या कारण है, ठीक है। यहाँ तो आप लोगों को बताया ही कि एच थ्री बी ओ थ्री एक वीक एसिड है, it is not a proton donor, it is O H minus acceptor, H plus नहीं देगा, ओ एच माइनस लेगा, ठीक है। ये इसकी सिंपल स्ट्रक्चर है।
अब बात आती है कि इथाइलिन ग्लाइकोल या ग्लिसरॉल वगैरह के केस में इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है तो क्यों बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस पॉइंट को मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूँ, क्यों इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ जाती है। हाँ भाई, तो इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ने के पीछे जो कारण है वो कुछ ऐसा है कि B O H whole thrice, पहली बात तो ये एज एसिड बिहेव करता है ओ एच माइनस को एक्सेप्ट करते हुए, ठीक है। तो ये अपना एक इक्विलिब्रियम बनाएगा, क्योंकि वीक है तो इक्विलिब्रियम बनेगा, ठीक है। B O H four minus का इक्विलिब्रियम बनता है, ठीक है। B O H four minus का क्या मतलब है कि इसके साथ एक ओ एच माइनस, ठीक है, टेट्राहेड्रली चार ओ एच हैं इसके साथ, एक ओ एच, दो ओ एच, टेट्राहेड्रली है ये, चार ओ एच यहाँ स्क्वायर फॉर्म में नज़र आ रहे होंगे, ये टेट्राहेड्रली है, ठीक है। तो ये इसकी स्ट्रक्चर मतलब ये B O H four minus है। अब होता क्या है कि ली चैटलियर प्रिंसिपल जानते ही हो आप लोग कि अगर कल को ये चीज़ यहाँ से हटती जाए हटती जाए, ठीक है, तो ये इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड जाएगा। प्रोडक्ट अगर आप लोग हटाओगे तो प्रोडक्ट को बढ़ाने के लिए ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग ये रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी, फॉरवर्ड जाएगी मतलब ये और ज़्यादा ओ एच माइनस के साथ कंबाइन करेगा, और ज़्यादा ओ एच माइनस के साथ कंबाइन करेगा, मतलब इसकी बेस एसिडिक स्ट्रेंथ जो है, इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ रही है। अब होता क्या है कि ये जो इथाइलिन ग्लाइकोल वगैरह आप लोग लेते हो, ये इस मॉलिक्यूल को, इस आयन को इस फॉर्म में नहीं रहने देता, बल्कि इसके साथ जुड़ के एक नया टाइप का कंपाउंड बना लेता है। किस टाइप का कंपाउंड बना लेता है, ये जस्ट इन्फॉर्मेशन बेसिस पे आप लोग ध्यान रखोगे। ये जो चार ओ एच मैं यहाँ बना रखा हूँ, ठीक है, इसी तरीके से ये जो इथाइलिन ग्लाइकोल है यहाँ पे C S two, C S two, उसके साथ ओ एच लगा है, इधर ओ एच लगा है, ठीक है, इधर भी मैं एक इथाइलिन ग्लाइकोल और ले रहा हूँ, ठीक है, यहाँ एक ओ एच लगा रहा हूँ, यहाँ दूसरा ओ एच लगा रहा हूँ। होता क्या है कि ये जो एच और ओ एच है ये वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्म में अलग हो जाते हैं, ये एच और ओ एच जो है वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्म में अलग हो जाते हैं, ठीक है। आप लोग बायोमोलिक्यूल वगैरह पढ़ोगे तो बायोमोलिक्यूल में या इवन मैं कई जगह आप लोगों को पढ़ाऊँगा, बताऊँगा कि ये जो ओ एच ग्रुप होते हैं ये पॉलीमराइजेशन कराने में बड़ा काम आते हैं, ठीक है। क्यों पॉलीमराइजेशन कराने में काम आते हैं? दो मॉलिक्यूल जिनमें ओ एच ओ एच ग्रुप लगा हुआ है वो पानी निकालते हुए, वो तो पानी निकाल के अलग हो जाएँगे और उन ग्रुप्स को आपस में ऑक्सीजन बॉन्ड के थ्रू, ऑक्सीजन के थ्रू जोड़ते हुए चले जाएँगे, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ भी और ये पायरोमेटा वगैरह में भी हम लोग यही करते आए हैं कि हम लोग दो को बगल में रखते हैं, पानी निकाल देते हैं, ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये जो ओ एच ओ एच ग्रुप होते हैं ये पॉलीमराइजेशन में बहुत काम आते हैं, ठीक है। <clears throat> कार्बोहाइड्रेट्स में इतने सारे जो आप लोग कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ते हो वो सारे के सारे कार्बो कार्बोहाइड्रेट हाइड्रेट्स क्या हैं? वो सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं पॉलीमराइजेशन जो उनका हुआ है वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में जो O H O H group लगे हुए होते हैं उन्हीं ओ एच ग्रुप का पानी निकाल निकाल के C O C linkage, carbon oxygen carbon linkage बना बना के वो पॉलीमराइजेशन हुआ है। तो आप लोग सोचो कि ये कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह में तो कितनी लंबी लंबी चेन चली जाती है, ठीक है। तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि ओ एच ग्रुप की एक खासियत होती है कि किसी मॉलिक्यूल वगैरह में ओ एच ग्रुप ज़्यादा अगर हैं, अगर वो ज़्यादा ओ एच बियर कर सकता है तो उसका वो फ़ायदा उठा के बहुत आसानी से पॉलीमराइज भी हो सकता है, ठीक है। पॉलीमराइज कर सकता है, कई आगे से आगे वो जुड़ता जा सकता है। ओ एच ग्रुप वगैरह जो है वो पानी निकाल करके आपस में उन दो ग्रुप को ऑक्सीजन के थ्रू जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल मैं बार माइनस वन दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीजन वाटर की फॉर्म में निकलेगा। यहाँ पे आपके पास सी एस टू आएगा, सी एस टू आएगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन आगे किससे जुड़ा हुआ है, बोरॉन से, फिर ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन, इस तरीके का जो यहाँ बोरॉन के अबाउट एक टाइप का जो चिलेशन हुआ है, साइक्लाइजेशन हुआ है, ये इसको स्टेबिलिटी भी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो फॉर्म है, ठीक है, ये फॉर्म इस फॉर्म में कन्वर्ट होती जा रही है, ठीक है। और इस फॉर्म में कन्वर्ट होने का मतलब क्या है कि एक टाइप से आप लोग प्रोडक्ट को सॉल्यूशन से हटा रहे हो, ठीक है। प्रोडक्ट हटाने का मतलब क्या होता है, आप हाथ डाल के प्रोडक्ट बाहर थोड़ा ना खींचते हो। प्रोडक्ट हटाने का मतलब होता है कि आप उसमें कुछ ऐसा मिला दो कि वो प्रोडक्ट पार्ट से रिएक्ट कर ले, ठीक है। और प्रोडक्ट पार्ट से रिएक्ट कर लेगा तो प्रोडक्ट तो अपने आप वहाँ से हट गया ना, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली ये रिएक्शन किधर शिफ्ट होगी, फॉरवर्ड शिफ्ट होगी। और फॉरवर्ड शिफ्ट होने का मतलब कि ये क्या है कि ये ज़्यादा ओ एच माइनस एक्सेप्ट करेगा, ज़्यादा ओ एच माइनस लेगा, और ज़्यादा ओ एच माइनस लेगा तो एक टाइप से आप कह सकते हो कि इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो गई है, बढ़ गई है, ठीक है। तो आप लोग H three B O three वाले इस केस को बहुत अच्छे से ध्यान रखोगे कि H three B O three जो होता है वो एक वीक एसिड है, it is not a proton donor but still its acidic strength. हाँ, कैसा एसिड है ये, ये O H minus acceptor acid है। और दूसरी बात, इसकी कुछ एसिड्स के केस में जो डाई, जहाँ दो ओ एच हो या दो से ज़्यादा हो, जैसे ग्लिसरॉल में तीन है, ठीक है, तो दो या दो से ज़्यादा ओ एच ग्रुप अगर प्रेजेंट है तो उन टाइप के मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़ की प्रेजेंस में इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि ऐसे molecule B O H four minus के साथ कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन टाइप का केस करते हैं, उसके साथ चिलेशन करते हैं और वहाँ से B O H four minus को हटाने का काम करते हैं इक्विलिब्रियम से, जिसके चलते ये जो गिवन इक्विलिब्रियम है वो फॉरवर्ड शिफ्ट करता है और आप कह सकते हो कि इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जल्दी से उतारें। हाँ भाई, इसके बाद आप लोग मेरे से एक बात और जान लें, H three B O three जो है ये जो ऑर्थोबोरिक एसिड है, ठीक है, इन सॉलिड स्टेट, ये लिख लेना, in solid state orthoboric acid, solid state orthoboric acid, orthoboric acid exist in a planar form, in a planar form forming a sheet like structure, forming a sheet like structure.
Forming a sheet like structure with the help of with the help of hydrogen bonding, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की हेल्प से ये सीट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हुए एक सीट लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में एग्जिस्ट करती है जिसमें एक हेक्सागोनल सिमेट्री होती है, ठीक है। हेक्सागोनल सिमेट्री होती है, इसके अंदर मैं आपको कुछ ऐसा दिखाऊंगा, ठीक है। बोरॉन है, बोरॉन के अबाउट यहाँ पे ये तीन ऑक्सीजन है, इन तीन ऑक्सीजन को मैं एक ट्रायंगल फॉर्म में लूँगा और इनके साथ आपको पता ही है हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं ऑक्सीजन के साथ, लेकिन इन हाइड्रोजन को मैं ऐसे नहीं शो करूँगा, कुछ अलग तरीके से शो करूँगा। उसको बनाने के लिए आप लोग पहले से ही एक हेक्सागन तैयार कर लो, ठीक है। मैं इसलिए पहले आपके साथ साथ बना रहा हूँ तो आपकी आपको बनाने में दिक्कत ना हो। पहले से ही आप हेक्सागन तैयार कर लो, छः ऑक्सीजन दिखा दो। एक्चुअली ऐसे मत तैयार करना, मेरे से भी गड़बड़ हुई है। छः ऑक्सीजन को अपने दिमाग में जो है हेक्सागन के छः कॉर्नर पे रख लो, ठीक है। हेक्सागन के छः कॉर्नर पे आप लोग छः ऑक्सीजन को रख लो, ठीक है। ये काम आप लोग कर लो, छः ऑक्सीजन को हेक्सागन के कॉर्नर के हिसाब से अपने दिमाग में रख लो, ठीक है। <clears throat> फिर यहाँ देखो कि आपको मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि ये बोरॉन ये ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ये ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन मिलकर इसके अबाउट क्या है, ये वाला जो ट्रायंगल मैंने बनाना था बना दिया, ठीक है। इसी टाइप से एक ट्रायंगल वाला ऑक्सीजन, ये बोरॉन वाला ग्रुप आप यहाँ दिखा दो, ठीक है, ये लो यहाँ दिखा दिया। इसी टाइप से एक बोरॉन ऑक्सीजन वाला ग्रुप आप यहाँ दिखा दो, लो दिखा दिया। इसी टाइप से एक बोरॉन ऑक्सीजन वाला ग्रुप आप यहाँ दिखा दोगे, ये लीजिए, ठीक है। और इसी टाइप से यहाँ सब के ऊपर एक एक बोरॉन ऑक्सीजन वाला ग्रुप जो है वो आप लोग दिखा दोगे, ये लो, ठीक है। अब आप लोग क्या करना, आपको पता ही है कि सभी के सभी ऑक्सीजन पे एक एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो अपनी कॉपी पे इसकी अगर स्ट्रक्चर बना रहे हो आराम से, तो एक हाइड्रोजन को इस तरफ दिखाते हुए दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एक हाइड्रोजन को इधर दिखाते हुए दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एक को इधर दिखाते हुए दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, फिर एक को इधर दिखाते हुए दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इस हाइड इसका हाइड्रोजन इधर दिखाते हुए दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसका हाइड्रोजन इधर दिखाते हुए इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। फिर क्या करना, इसका हाइड्रोजन इधर दिखाते हुए इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर दो, इसका हाइड्रोजन इधर दिखाते हुए इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर दो। हर एक ऑक्सीजन के ऊपर हाइड्रोजन तो जुड़ा ही है ना प्यारे बच्चों, ठीक है। ये हाइड्रोजन इधर दिखाया इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये हाइड्रोजन इधर दिखाया इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। ये हाइड्रोजन इधर दिखाया और इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर दी, ठीक है। अच्छा, अब और क्या करना है आप लोगों को, इसके अलावा कुछ ऑक्सीजन अभी भी बचे हुए हैं जिनका हाइड्रोजन आपने दिखाया नहीं, उसका हाइड्रोजन आप ऐसे साइड में दिखा दोगे। इसका दिखा दिया, इसका दिखा दिया, इसका हाइड्रोजन इधर साइड में दिखा दिया, इसका हाइड्रोजन इधर साइड में दिखा दिया, इसका हाइड्रोजन यहाँ साइड में दिखा दिया, इसका हाइड्रोजन यहाँ साइड में दिखा दिया, ठीक है। तो ये जो इस टाइप की स्ट्रक्चर बनकर आई है, ठीक है, जो हेक्सागोनल सिमेट्री रखते हुए एक स्ट्रक्चर बनी है, ठीक है, ये ऑर्थोबोरिक एसिड की स्ट्रक्चर है जो सॉलिड स्टेट में ये जिस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो सॉलिड फॉर्म स्ट्रक्चर, सॉलिड स्ट्रक्चर में, सॉरी सॉलिड फॉर्म में ये एक इस टाइप की एक प्लेन, प्लेनर सीट टाइप बनाता है, ठीक है। इस टाइप की एक हेक्सागोनल सिमेट्री के साथ सीट टाइप बनाता है जो प्लेनर होता है, और ये इस प्लेनरिटी पे क्वेश्चन ऑलरेडी जेई वगैरह में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये प्लेनर फॉर्म में बनेगा, इसको आप लोग उतार लो जल्दी से। हाँ भाई, इसके अलावा एक बात और आप लोग गांठ बांध लो टाइप वाली चीज़ है, ठीक है। सी वी आर है, रट लेना है, टेम्परेचर बेसिस पे मैंने कई जगह बुकलेट वगैरह में ये क्वेश्चन देखा है, ठीक है, आपको अच्छे से याद रखना होगा। एच थ्री बी ओ थ्री को जब हम गर्म करते हैं, ठीक है, कितना गर्म करते हैं, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं अगर एच थ्री बी ओ थ्री को, तो आपके पास इसकी मेटा फॉर्म बनती है, एच बी ओ टू बनता है, ठीक है। पानी तो निकलेगा गर्म करोगे तो इसकी मेटा फॉर्म बनेगी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे। इसको आप लोग और गर्म कर देते हो कितने पे, एक सौ साठ डिग्री सेल्सियस पे, तो इसका एक फॉर्म बनता है H two B four O seven. ये फॉर्म आपका थोड़ा देखा देखा लग रहा होगा, ठीक है, H two B four O seven अगर आपने एक कंपाउंड बोरेक्स के बारे में पढ़ा है तो, ठीक है, तो H two B four O seven इसको अगर आप लोग रेड हॉट तक गर्म कर देते हो, ठीक है, लाल होने तक इसको गर्म कर देते हो, ठीक है, तो रेड हॉट गर्म करने पर इससे इसका ऑक्साइड बनता है बी टू ओ थ्री, ठीक है, बी टू ओ थ्री का बोरॉन का जो है वो ऑक्साइड बनता है, ठीक। तो एक सौ साठ डिग्री तक तो आपके पास जो है वो एच बी ओ टू बनेगा, ठीक है, जो कौन सी फॉर्म है, मेटा फॉर्म है, ठीक है, और एक सौ सॉरी हंड्रेड डिग्री पे मेटा फॉर्म बनेगी, एक सौ साठ के ऊपर आपके पास H two B four O seven बनेगा, ठीक है। ये जो आप लोग मेटाबोरेक्स पढ़ते, ये बोरेक्स पढ़ते हो N A two B four O seven, ठीक है, तो आप उसको इसी का सोल्ट मान सकते हो, ठीक है, आप उसको इसी चीज़ का सोल्ट मान सकते हो। एन ए ओ एच के साथ अगर मैं इसको ट्रीट करते हुए मानूँ तो आप समझ लो कि ये N A two B four O seven बन गया, ठीक है, तो ये इसका सोल्ट है H two B four O seven का। अच्छा, आगे ध्यान दीजिए आप लोग, ये जो मेटाफॉर्म होती है, मैंने आप लोगों को बताया था कि मेटाफॉर्म अकेली नहीं होती है, मेटाफॉर्म जो होती है वो ट्राइमर टेट्रामर वगैरह की फॉर्म में होगी। आप बोलते हो एक में से एक पानी निकल गया, वो एक्चुअली ऐसे नहीं निकलता, वो आपको आ, मतलब तीन में से तीन निकलता है, चार में से चार निकलता है। जैसे आपको कल को एच बी ओ टू की स्ट्रक्चर बनानी पड़े, मैं लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ मेटाफॉर्म को लेके, एच बी ओ टू, ठीक है। तो जो इस टाइप का नंबर फिक्स करके जो आप मेटाफॉर्म बनाओगे वो साइक्लिक होता है। क्यों होता है? तभी उसमें से जो है इक्वल नंबर में वाटर निकलेंगे जब आप उसको साइक्लिक घुमा के वापस लाओगे, ठीक है। यहाँ मैंने तीन मॉलिक्यूल रखे ऑर्थोबोरिक एसिड के, ठीक है, ये लो मैंने तीन मॉलिक्यूल रख दिए। अब तीन वाटर मॉलिक्यूल निकालने हैं मेरे को, तो तीन निकालने हैं तो ये एक निकाल दिया, ठीक है, ये दूसरा निकाल दिया और यहाँ पे मैंने ये तीसरा निकाल दिया। तो इस तरीके से तीन में से तीन वाटर मॉलिक्यूल निकले, तो कहने को तो एवरेज फॉर्म में एक में से एक निकला, ठीक है। तो इसकी जो स्ट्रक्चर बनेगी वो क्या बनेगी आपके पास, B O B O B O B, ठीक है, ये स्ट्रक्चर बनी। इसके बाद यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे ओ एच, ठीक है। अब इसका नाम भी लिखना पड़े तो आप देख ही रहे हो कि ये साइक्लिक फॉर्म में जा चुका है, और साइक्लिक फॉर्म में जा चुका है तो इसका जो नाम लिखना पड़ेगा उसका नाम क्या लिखोगे आप लोग, आप पहले साइक्लो वर्ड लगाओगे, ठीक है, साइक्लो, फिर ट्राई मेटाबोरिक एसिड। कल फॉस्फोरस से रिलेटेड ऐसे वर्ड्स, ऐसी टर्म्स डिस्कस भी करी थी और बनाना भी सीखे थे, साइक्लो ट्राई मेटाबोरिक एसिड, ठीक है। तो ये साइक्लो ट्राई मेटाबोरिक एसिड हो गया, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ मैं एक चीज़ की स्ट्रक्चर और यहाँ बनाना, बना के देना चाहूँगा आप लोगों को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, और वो स्ट्रक्चर है बोरेक्स की स्ट्रक्चर। बोरेक्स क्या होता है, N A two B four O seven dot ten H two O, ठीक है, N A two B four O seven dot ten H two O जो है ये बोरेक्स है, ठीक है। और इस बोरेक्स की स्ट्रक्चर को मैं आपको बना के दे रहा हूँ, लेकिन इससे पहले आपको एक बात जाननी होगी कि आप लोग ये जो N A two B four O seven dot ten H two O जगह जगह पढ़ते हैं, बार बार पढ़ते हैं, एक्चुअली ये इसका एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ठीक है। इस रिप्रेजेंटेशन में थोड़ी सी गलती है, ठीक है। इसको सही से रिप्रेजेंट अगर किया जाए तो ये रिप्रेजेंटेशन कुछ ऐसा होगा, एन ए टू होगा, ठीक है, बी फोर होगा, ठीक है, ओ फाइव होगा, ओ एच फोर होगा, ठीक है, चार बी होंगे, पाँच ओ फाइव होंगे, चार ओ एच होंगे, ठीक है, और यहाँ पे एट एच टू ओ होगा, ठीक है। इस फॉर्मूला, नेट फॉर्मूला देखोगे तो ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला मैच कर रहा है, ठीक है, लेकिन आप इस फॉर्मूले को अगर ऐसे दिमाग में रखोगे तो आपको इसकी स्ट्रक्चर बनाने में दिक्कत होगी, जबकि आप इसकी एक्चुअल फॉर्म को याद ध्यान रखोगे, एक्चुअल फॉर्म इसकी होती है N A two B four O five O H four eight H two O, ये इसकी एक्चुअल फॉर्म है, ठीक है। तो अगर ये इसकी एक्चुअल फॉर्म है तो इसकी एक्चुअल फॉर्म के अकॉर्डिंग इसकी स्ट्रक्चर बनाना मैं बता रहा हूँ बहुत आसान है, ठीक है। आप लोगों को क्या ध्यान रखना है, इधर ध्यान दीजिएगा, एक बोरोन, ठीक है, चार बोरोन को आप लोग स्क्वायर के चार कोनों पे रख लो, ठीक है। हालांकि वो मैंने इस टाइप का स्क्वायर बनाया है अपने आप में, ठीक है। स्क्वायर के चार कोनों पे आप चार बोरोन रख, वो चार बोरोन रख लो। कितने ऑक्सीजन है, पांच ऑक्सीजन है। चार ऑक्सीजन को तो आप लोग इनके बीच में ऐसे बैठा दो, B O B, B O B, B O B B O B, ठीक है। चार ऑक्सीजन को तो आप ऐसे बैठा दो मेरा कहने पे। <clears throat> अब एक ऑक्सीजन जो बच रहा है ना, ठीक है, उस एक ऑक्सीजन को आप किसी भी एक बोरोन के दो आमने सामने बोरो, बोरोन के बीच में बैठाओ, दो के बीच में बैठाओगे, दो को छोड़ना है। देखो मैं याद करवा रहा हूँ, समझा नहीं रहा हूँ, जो स्ट्रक्चर भगवान ने बना के भेज दी वो है, ठीक है, लेकिन अब उसके बाद इसको याद कैसे करना वो बता रहा हूँ। चार बोरोन को चार कोनों पे रख के बीच में B O B, B O B, B O B डाल लो, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे एक्चुअली पाँच ओ होते हैं। पांचवा ओ जो है वो आप किन्हीं भी दो बोरोन के बीच में, चाहे इस बी, इस बी और बी के बीच में, चाहे इस आमने सामने बोरोन वाले के बीच में, किसी भी दो के बीच में बैठाओगे, लेकिन दो के बीच में बैठाओगे और दो को खाली छोड़ोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ चार ओ एच हैं, सभी बोरोन पे चार ओ एच लगा दोगे आप लोग, सभी बोरोन पे क्या कर दोगे, चार ओ एच लगा दोगे, ठीक है। तो इस टाइप की ये बॉन्डिंग हो गई यहाँ पे। आप लोगों को पता है बोरोन की नॉर्मल वैलेंसी जो होती है वो चार, तीन होती है, तीन वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन वो बॉन्ड बनाएगा। चौथा बॉन्ड जब वो बनाता है तो बोरोन के ऊपर एक टाइप का नेगेटिव फॉर्मल चार्ज आता है, ठीक है। जैसे अभी की बात करो ना यार, B O H whole thrice लिखा था, और वही चीज़ जब हम लोगों ने B O H four, B O H whole four किया तो माइनस दिखाए, बी एफ थ्री लिखते हैं लेकिन चार कर देते हैं तो बी एफ फोर माइनस लिख देते हैं, ठीक है। बाकी वो फॉर्मल चार्ज होता है और मैं निकाल के भी दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं छोड़ो, मैं डायरेक्टली बात करता हूँ, ठीक है, कि इसमें नेगेटिव चार्ज कहाँ पे है जिसके साथ ये सोडियम है, ठीक है। तो फॉर्मल चार्ज के नाम पे अगर आप बात करोगे, फॉर्मल चार्ज के नाम पर, तो इस बोरोन के ऊपर एक टाइप का नेगेटिव फॉर्मल चार्ज है, इस बोरोन पे नेगेटिव फॉर्मल चार्ज है। जब बोरोन ने अपनी वैलेंसी से ज़्यादा वैलेंसी में बॉन्ड बनाए, नॉर्मल वैलेंसी तीन थी, यहाँ चार बनाए हैं, यहाँ बी माइनस है, यहाँ बी माइनस है, और इसके साथ आप मान के चलो कि एन ए प्लस है और एन ए प्लस है, उसको आप बस एन ए प्लस का नाम दे के छोड़ दो, ठीक है। एन ए प्लस तो आयनिक बॉन्ड है ना, तो उसको तो बाहर ही रहने दो, वो उस आयनिक बॉन्ड का तो कोई ऐसा डायरेक्शनल होता नहीं है कि उसको स्ट्रक्चर में दिखाया जाए। और बाहर आप लोग एट एच टू ओ और दिखा दोगे, ठीक है। तो पहले आप जितना बोर्ड पे लिखा हुआ है अगर सारा कुछ नोट नहीं किया हो तो जल्दी से उधर वाला पार्ट तो पहले नोट करो, क्योंकि मैं वहाँ से कुछ चीज़ें हटाने जा रहा हूँ। <coughs> चलो इसको हटा दे रहा हूँ। इस स्ट्रक्चर से रिलेटेड एक दो बार क्वेश्चन और आ चुका है, ठीक है। और जो क्वेश्चन आया है उसके लिए मैं फिर बोलना चाहूँगा, इसमें अगर आप लोग इस बोरोन की बात करोगे, इस बोरोन की, ठीक है, ये बोरोन और ये वाला बोरोन, ये दो बोरोन जो हैं इसने चार बॉन्ड पेयर बनाए हुए हैं और इस बोरोन ने दो बॉन्ड पेयर बनाए हुए हैं, ठीक है। तो इन बोरेक्स आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है, इस पर कई बार क्वेश्चन आ चुका है। In borax two boron, two borons are In sp3 hybridization, sp3 hybridization, two boron are in sp3 hybridization and has, and has tetrahedral geometry. Obvious बात है, जब sp3 hybridization है तो उसके अबाउट टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी, वो जो चार ग्रुप हैं वो टेट्राहेड्रल ही है उसके साथ। एंड टू बोरॉन्स, ठीक है, इसमें बोरॉन की हाइब्रिडाइजेशन पूछी जाती है और आपको पता रखना होगा कि इसमें दोनों टाइप की हाइब्रिडाइजेशन है, sp3 hybridization भी है, दो बोरॉन sp3 वाले भी हैं, दो बोरॉन sp2 वाले भी हैं, ठीक है। And two borons, two borons has sp2 hybridization, ठीक है, sp2 hybridization. और ऑब्वियस बात है उसके अबाउट जो है वो ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री है, तो दो बोरॉन के अबाउट ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री है और दो बोरॉन के अबाउट जो है वो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, ठीक है। ये बोरेक्स की स्ट्रक्चर है। बोरेक्स का सही फॉर्मूला अगर आप लोग अपने दिमाग में रखना चाहोगे तो वो N A two B four O five O H whole four dot eight H two O होता है, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला होता है। मैं उम्मीद करूँगा कि आप इस स्ट्रक्चर को, फॉर्मूले को याद रखेंगे। हाँ भाई, मैं नहीं चाहता कि कोई भी स्ट्रक्चर वगैरह अपनी छूट जाए, तो जब अपने ऑक्सी एनायंस को डिस्कस कर ही रहे हैं तो कुछ ऑक्सी एनायन को मैं आपके साथ साथ और डिस्कस कर देना चाहूँगा, ठीक है, जिनकी स्ट्रक्चर वगैरह इवन आप लोगों को पहले भी सामना कर चुके हो उसको, ठीक है, नाम सामना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वगैरह में भी किए ही हो। एक क्रोमेट आयन है आपके पास, ठीक है, एक डाइक्रोमेट आयन है, एक मैग्नेट आयन है, ठीक है, मैग्नेट आयन है और एक पर मैग्नेट आयन है। ये सब ऑक्सी एनायंस हैं, ठीक है। हालाँकि इनके ऑक्सी एसिड की स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन एनायन की स्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है। सी आर, ये double bond O, double bond O, O minus, O minus, ठीक है। और ये डाइक्रोमेट आयन जो होता है उसके अंदर आप लोगों के पास वही सेम स्टोरी हो जाती है कि ये दो ग्रुप जो है वो बीच के अंदर ऑक्सीजन के थ्रू जुड़ जाते हैं, ठीक है, बीच में ऑक्सीजन के थ्रू जुड़ जाते हैं। <clears throat> अच्छा, आपको ये भी समझना होगा कि ये जो छः के छः बॉन्ड हैं, ये वाले तीन बॉन्ड, ये वाले तीन बॉन्ड, ये छः के छः बॉन्ड एक जैसे हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। आप ये मत देखना कि ये सिंगल ये डबल है। रेजोनेंस के नाम पर इन तीनों का जो करेक्टर है वो एक जैसा है, इन तीनों का करेक्टर एक जैसा और इन छः का करेक्टर आपस में बिल्कुल मैच कर रहा है, ठीक है। ये डाइक्रोमेट आयन है, ये क्रोमेट आयन है, ठीक है। इसका कलर मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ये येलो कलर का होता है, ठीक है, और ये जो होता है ये ऑरेंज कलर का होता है, डाइक्रोमेट जो होता है, ठीक है। M N O four two minus, ठीक है, जिसको आप लोग मैग्नेट आयन बोले थे, ये एम एन, ये भी टेट्राहेड्रल फॉर्म का होता है, M N double bond O, M N double bond O, O minus और ओ माइनस, ठीक है। और M N O four two minus जो है वो M N double bond O, double bond O, double bond O and O minus, ठीक है। तो ये मैग्नेट आयन, ये परमैंगनेट आयन, ये डाइक्रोमेट आयन, ये क्रोमेट आयन।
क्या यहाँ पे मैं आपको कोई और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ? हाँ, मैं देना चाहूँगा, क्योंकि मैं हमेशा वही काम करता हूँ जो मुझे दो बार, तीन बार, चार बार आगे और करना होता है, ठीक है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए ज़रूरी होती है, लेकिन बच्चे कॉपी बुक में उस चीज़ को ध्यान नहीं देते, तो मैं उस टाइप की चीज़ों को बार बार बच्चों को कम से कम पाँच छः बार बोल के याद करवाना पसंद करता हूँ, ठीक है। तो यही चीज़ मैं यहाँ अब करने जा रहा हूँ। <clears throat> आप लोगों के सामने मैं आज एक बात बोल रहा हूँ, उस बात को मैं आगे दो तीन बार रिपीट करूँगा। Chromate and dichromate ion both exist in equilibrium with each other, ठीक है। Chromate and dichromate ion both exist in equilibrium with each other, both chromate, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना होगा, both chromate and dichromate ion, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं बता रहा हूँ। Both chromate and dichromate ions, both chromate and dichromate ions exist in equilibrium, exist in equilibrium with each other, ठीक है, exist in equilibrium with each other. तो क्रोमेट डाइक्रोमेट आयन जो हैं ये एक दूसरे के साथ इक्विलिब्रियम पे एग्जिस्ट करते हैं, और इनका इक्विलिब्रियम रिएक्शन अगर आपको देखना है तो आप उसको ऐसे लिख सकते हैं, C R O four two minus, ठीक है, इसका टू टाइम्स प्लस यहाँ पे मैं आपके सामने जो है टू एच प्लस दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। चलो मैं देख ले रहा हूँ पहले तो एसिडिक में, हाँ वो बनता ही है। तो मैं यहाँ two times of dichromate ion ले रहा हूँ, two times of H plus ले रहा हूँ, और सामने इक्विलिब्रियम के नाम पे आपके सामने C R two O seven two minus दिखा रहा हूँ, ठीक है, प्लस यहाँ पे एच टू ओ दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। कुछ तो गड़बड़ हुई है, ऐसा नहीं होना, नहीं सही है, C R two O seven two minus plus water आ जाएगा इस तरफ, ठीक है, और इधर आपके पास क्या हो गया, C R O four two minus plus two H plus, ठीक है। तो इस तरीके से अगर चाहो तो आप इनके इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट कर सकते हो, two times of dichromate plus two H plus converting to C R two O seven two minus plus H two O, ठीक है। या फिर आप इनके इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट कर सकते हैं C R two O seven two minus, ठीक है, प्लस ओ एच माइनस, ठीक है, और सामने जो है आप लोग क्या करोगे इक्विलिब्रियम के नाम पे यहाँ पे two times of C R O four two minus दिखाओगे, ठीक है, और यहाँ पे आपको शायद हाँ टू एच ओ माइनस दिखाना होगा, और टू एच ओ माइनस को दिखाते हुए आप यहाँ पे एक एच टू ओ दिखाओगे, ठीक है। तो चाहे इस फॉर्म में इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट करो, चाहे इस फॉर्म में इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट करो, लेकिन इन दोनों इक्विलिब्रियम, ये आपको ध्यान रखना होगा कि ये दोनों आयन जो है वो इक्विलिब्रियम पे एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, इस इक्विलिब्रियम की कुछ खासियत आपको नज़र आ रही है, ठीक है। एक बहुत अच्छी और इम्पोर्टेंट बात आपको यहाँ से नोटिस होगी, और उसी बात के लिए मैंने इस इक्विलिब्रियम को आपको करवाया है, वरना कोई ऐसा खास पर्पज़ नहीं था। वो बात ये है कि अगर मैं मीडियम को एसिडिक करूँ, ठीक है, इसका मतलब मैं सॉल्यूशन में एच प्लस बढ़ाऊंगा, एच प्लस बढ़ाऊंगा तो ऑटोमेटिकली आप समझ सकते हो कि ये इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड की तरफ जाएगा, आगे की तरफ जाएगा, मतलब डाइक्रोमेट की तरफ जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसमें एच प्लस ऐड करता हूँ तो ये डाइक्रोमेट आयन की तरफ एग्जिस्ट करेगा, ठीक है, इक्विलिब्रियम डाइक्रोमेट आयन की तरफ शिफ्ट होगा, ठीक है। अगर मैं ओ एच माइनस ऐड करता हूँ तो तो ओ एच माइनस ऐड करूँगा तो वो एच प्लस को खाएगा, और एच प्लस को खाएगा तो ये इक्विलिब्रियम पीछे जाएगा। या यहाँ देख लो ओ एच माइनस ऐड करूँगा तो ये इक्विलिब्रियम आगे जाएगा, मतलब क्रोमेट आयन की तरफ जाएगा, ठीक है। तो ओ एच माइनस ऐड करने पे ये इस इक्विलिब्रियम के पॉइंट ऑफ व्यू से इक्विलिब्रियम पीछे जाएगा तो भी क्रोमेट की तरफ जाएगा, इस इक्विलिब्रियम के पॉइंट ऑफ व्यू से ओ एच माइनस ऐड करने पे फॉरवर्ड जाएगा तो भी क्रोमेट की तरफ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ और काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, ज़रा ध्यान दोगे, ठीक है। <clears throat> इन एसिडिक मीडियम, ठीक है, in acidic medium dichromate ion exist, ठीक है, in acidic medium dichromate ion exist. Chromate ion की बजाय जो है डाइक्रोमेट आयन एग्जिस्ट करेगा एसिडिक मीडियम में, ठीक है। लेकिन in basic medium, basic medium में क्रोमेट एग्जिस्ट करेगा, डाइक्रोमेट नहीं एग्जिस्ट करेगा इन बेसिक मीडियम, ठीक है। In basic medium <coughs> chromate ion exist, ठीक है, in basic medium chromate ion exist. तो <clears throat> एसिडिक मीडियम में डाइक्रोमेट आयन एग्जिस्ट करता है और बेसिक मीडियम में जो है क्रोमेट आयन एग्जिस्ट करता है। और इस पॉइंट को मैं कहीं भी किसी भी टाइम पे क्वेश्चन के बीच में पूछ सकता हूँ, ठीक है, जिसकी ज़रूरत पड़ेगी, काम का पॉइंट है। Chromate and dichromate ion exist in equilibrium with each other, और इनकी एग्जिस्टेंस पीएच पे डिपेंड करेगी, मीडियम के एसिडिक बेसिक नेचर पे डिपेंड करेगी, ठीक है। मीडियम को एसिडिक करोगे डाइक्रोमेट की तरफ जाएगा, मतलब एसिडिक मीडियम में डाइक्रोमेट आयन एग्जिस्ट करता है, और बेसिक मीडियम में क्रोमेट की तरफ जाएगा, इसका मतलब बेसिक मीडियम में जो है क्रोमेट आयन एग्जिस्ट करता है। इस बात को आप लोग अपनी कॉपी पे नोट करेंगे और यहाँ जो भी चीज़ लिखी हुई है उसको जल्दी से उतार लें। <clears throat> एक छोटी सी चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा यहीं पे इसी स्ट्रक्चर के डिस्कशन में, हालाँकि उसका मैं वेट कर सकता था, आगे वाली हेडिंग में करवा सकता था उसे, लेकिन एक छोटी सी बात इनसे रिलेटेड है तो मैं उसको अभी बताना ठीक समझूँगा। सी आर ओ फाइव की स्ट्रक्चर आपसे अक्सर पूछी जाती है, ठीक है, पी एम टी में तो एक बार इस पर क्वेश्चन भी आ चुका है। तो सी आर ओ फाइव की जो स्ट्रक्चर है, इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है? अच्छा एक बात बताओ, क्रोमियम की अगर मैं ऑक्सीडेशन स्टेट को यहाँ पे एक्स मान लूँ, ठीक है, क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट को अगर मैं एक्स मान लूँ तो x into five into minus two बराबर जीरो, एक्स बराबर आ गया प्लस टेन, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए कि क्रोमियम की जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सिक्स हो सकती है, क्योंकि वैलेंस सेल के हिसाब से एस में एक और डी में पाँच इलेक्ट्रॉन, टोटल छः इलेक्ट्रॉन, और छः इलेक्ट्रॉन तो ये maximum plus six oxidation state ले सकता है, लेकिन यहाँ तो दस आ रहा है, छः से बहुत ज़्यादा आ रहा है। इसका मतलब ये सारे के सारे ऑक्सीजन ऑक्साइड फॉर्म के ऑक्सीजन नहीं है, ठीक है। इसकी स्ट्रक्चर में परऑक्साइड लिंकेज होती है और ये परऑक्साइड लिंकेज भी बड़े मज़ेदार तरीके से होती है, ठीक है। यहाँ पे एक परऑक्साइड ग्रुप, ठीक है, यहाँ पे दूसरा परऑक्साइड ग्रुप और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ। तो अल्टीमेटली क्रोमियम है तो प्लस सिक्स में ही, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, क्रोमियम प्लस सिक्स फॉर्म में है।
और इसकी ये स्ट्रक्चर होती है, एक परऑक्साइड, एक दूसरा परऑक्साइड ग्रुप और ये सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। इस स्ट्रक्चर को किस नाम से जाना जाता है? इस स्ट्रक्चर को जाना जाता है बटरफ्लाई स्ट्रक्चर के नाम से, ठीक है। इसको जाना जाता है बटरफ्लाई तितली वाली स्ट्रक्चर, ठीक है। ये तितली के दो पंख हैं, ठीक है, और ये उसका मुंह है, तो ये बटरफ्लाई स्ट्रक्चर के नाम से जाना जाता है किसको? सी आर ओ फाइव को, ठीक है। तो ये आज मैंने आपको ऐसी एक तितली की स्ट्रक्चर बताई है, ठीक। तो बटरफ्लाई स्ट्रक्चर है, सी आर ओ फाइव है, तो मैं इसके लिए ऑक्साइड वाले पार्ट का वेट नहीं करना चाह रहा था, यहीं बताना मुझे ठीक लगा तो मैंने बता दिया। इसकी स्ट्रक्चर को आप लोग नोट कर लें। हाँ भाई, ऑक्जी एसिड्स और ऑक्जी एनायन की स्ट्रक्चर कर लेने के बाद, ऑक्जी एसिड्स और ऑक्जी एनायन की स्ट्रक्चर कर लेने के बाद मैं कुछ और इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर्स आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। अब मैं आप लोगों के साथ ऑक्साइड्स की स्ट्रक्चर डिस्कस कर रहा हूँ। हालांकि ऑक्साइड की स्ट्रक्चर में मुझे बहुत ज़्यादा कुछ बताना नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी सुन लो। Structure of different non metallic oxides, ठीक है, structure of different non metallic oxides. मैं जितने भी पी ब्लॉक में, ठीक है, पी ब्लॉक वाले पार्ट में ख़ास तौर पे जितने भी ऑक्साइड्स, ठीक है, जितने भी नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स वगैरह हैं, ठीक है, या जितनी भी स्ट्रक्चर्स हैं पी ब्लॉक की, उन सबको मैं एक जगह उठा करने का, बताने का काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसमें हमें ये स्ट्रक्चर भी डील करनी है। तो सबसे पहले पहले की तरह मैं हेलोजन के ऑक्साइड्स को डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, ऑक्साइड्स ऑफ हेलोजन्स। और ऑक्साइड्स ऑफ हेलोजन में मैं डिस्कस तो एक को ही करूँगा, ऑक्साइड्स ऑफ हेलोजन में डिस्कस तो मैं एक को ही करूंगा, बाकी स्ट्रक्चर को आप उससे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। क्लोरीन के डिफरेंट ऑक्साइड्स को मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा, C L two O seven को, C L two O five को, C L two O six को, नहीं sorry, C L two O five को, C L two O three को और finally C L two O को, ठीक है। और उसके अलावा मैं ऐसे ऑक्साइड्स भी क्लोरीन के डिस्कस करूंगा जैसे सी एल ओ थ्री है, ठीक है, सी एल ओ टू है और एक C L two O six है, जहाँ पे क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट की अगर बात करोगे, यहाँ क्लोरीन प्लस वन में है, यहाँ प्लस थ्री में है, यहाँ पे क्लोरीन प्लस फाइव में है, यहाँ पे क्लोरीन जो है वो प्लस सिक्स में है, ठीक है। तो plus one, plus three, plus five, plus six, ये ऑक्सीडेशन स्टेट तो क्लोरीन के लिए कॉमन वैलेंसी है, ठीक है। Plus one, plus three, plus five जो है, प्लस सिक्स, ये तो क्लोरीन की कॉमन वैलेंसी है, ठीक है। लेकिन इवन फॉर्म में एग्जिस्ट करना इसके लिए कॉमन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्लोरीन प्लस सिक्स में है, यहाँ पे क्लोरीन प्लस फोर में है और यहाँ पे भी क्लोरीन वापस से देखा जाए तो प्लस सिक्स में है। ये इवन ऑड नंबर वाली जो नंबरिंग है ये कॉमन क्यों है, ठीक है, कारण ऑब्वियस है कि आप लोगों के पास अगर क्लोरीन की बात करोगे तो थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और थ्री पी में इसके पास आपके पास सात इलेक्ट पाँच इलेक्ट्रॉन है, यही ना है, ठीक है। और वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या कहती है? वैलेंस बॉन्ड थ्योरी दो बातें बोलती है अपने को कि बॉन्डिंग जो होती है उसमें हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। बॉन्डिंग में हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो यहाँ एक हाफ फील्ड ऑर्बिटल है, एक बॉन्डिंग करेगा, ठीक है। तो इस टाइप से वो इसकी वैलेंसी वन है, ठीक है। तो ये वन वैलेंसी समझ में आती है। अच्छा, दूसरी बात को ये <clears throat> वैलेंस बॉन्ड थ्योरी अपने को कहती है कि बॉन्डिंग जरूरी नहीं कि ग्राउंड स्टेट में हो, एक्साइटेड स्टेट में भी हो सकती है, ठीक है। तो अगर electron three S, three P और थ्री डी है, ठीक है, तो ये तो हमें सजेस्ट कर ही रहे हैं कि क्लोरीन की जो वैलेंसी होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो ये कॉमन वैलेंसी है क्लोरीन की, ठीक है। लेकिन अगर ये एक्साइटेड स्टेट में चला जाए तो इसके एक्साइटेड स्टेट का सीन क्या हो सकता है कि यहाँ पे ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन को आप पी से निकालो, डी में एक्साइट कर दो, ठीक है। इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता ही है और उसका फ़ायदा उठाएगा, ठीक है। तो वैकेंट डी ऑर्बिटल में अगर इसको एक्साइट कर देता है तो एक दो तीन, अब बताओ इसके पास कितने हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, कितने अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो ऑब्वियस सी बात है इसके पास तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसके इस सिचुएशन में इसकी वैलेंसी कितनी होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए, वो भी ठीक है। तो प्लस वन प्लस थ्री, इसीलिए तो मैं इसको कॉमन वैलेंसी बता रहा हूँ, ठीक है। इसकी नेक्स्ट एक्साइटेड स्टेट क्या हो सकती कि आप उस पी वाले इलेक्ट्रॉन को भी डी में शिफ्ट कर दो, ठीक है। ये सारी की सारी स्टेट कौन सी है, एक्साइटेड स्टेट्स हैं, ठीक है। तो एक्साइटेड स्टेट में ये वाले पी को भी मैं आगे शिफ्ट कर दे रहा हूँ, आगे शिफ्ट कर दे रहा हूँ, तो उस कंडीशन में इसके पास कितने अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक दो तीन चार और पाँच। सीधी सी बात है, पेयर जब जब टूटेगा तो वो दो दो की फॉर्म में इसको अनपेड इलेक्ट्रॉन को बढ़ाएगा। पहले एक था, फिर तीन हुआ, फिर इस पेयर को भी एक्साइट कर दिया, तो अभी इसकी जो वैलेंसी बनेगी, ठीक है, वो वैलेंसी बनेगी पाँच। तो इसलिए वन थ्री फाइव ये इसकी कॉमन वैलेंसी है, ठीक है। इसके बाद भी अगर आप लोग इसके इलेक्ट्रॉन को आगे फर्दर एक्साइट करते हो एस वाले को, ठीक है, पी वाले को तो आप कर ही चुके हो, एस वाले को अगर फर्दर एक्साइट कर देते हो, ठीक है, तो एस वाले को फर्दर एक्साइट कर देने से ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इसके पास क्या हो गया, ऑक्सीड, ये सात इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। और वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हमें यही बताती है, अगर आप लोगों ने केमिकल बॉन्डिंग अच्छे से पढ़ा हुआ हो, कि बॉन्डिंग ग्राउंड स्टेट में भी हो सकती है और बॉन्डिंग जो है एक्साइटेड स्टेट में भी हो सकती है। तो इस बातों को ध्यान में रखते हुए क्लोरीन कौन कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है, कौन कौन सी वैलेंसी कॉमनली शो करेगा, या हेलोजन कौन कौन सी वैलेंसी कॉमनली शो करेंगे, वन करेंगे, थ्री करेंगे, फाइव करेंगे, और साथ में यहाँ इस कंडीशन में सेवन करेंगे। तो वन थ्री फाइव सेवन ये कॉमन है। हाँ, फ्लोरीन में ये बात लागू नहीं होती क्योंकि फ्लोरीन के पास जो है टू एस होता है, टू पी होता है, लेकिन टू डी नहीं होता। फ्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल वैकेंट होता ही नहीं, तो फ्लोरीन की तो कॉमन वैलेंसी वन है, लेकिन इन लोगों की जो कॉमन वैलेंसी है बाकी क्लोरीन, बाकी हेलोजन्स की, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन की, वो एक तीन पाँच सात ये कॉमन है। ये अनकॉमन वैलेंसी हैं, लेकिन इस फॉर्म में भी इनके ऑक्साइड्स वगैरह ऑब्जर्व किए जाते हैं। हालांकि ये कोई खास स्टेबल ऑक्साइड्स नहीं है, इनकी कोई खास एग्जिस्टेंस वगैरह उतनी नहीं है, ठीक है।
मोस्टली कॉमन ऑक्साइड्स तो वही हैं, ठीक है। ये अनकॉमन ऑक्साइड्स हैं, वो कॉमन वैलेंसी वाले हैं, ये अनकॉमन वैलेंसी वाले हैं, ठीक है। मैंने एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही गड़बड़ लिखी हुई है और काफ़ी देर से गड़बड़ लिखी पड़ी है, वो है ये प्लस सेवन होना चाहिए था, ठीक है। Plus one, plus three, plus five और प्लस सेवन, ठीक है, ये प्लस सेवन होगा, ठीक। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखें, वैलेंसी वन, थ्री, फाइव और सेवन ये इनकी कॉमन वैलेंसी है, ठीक है। तो अब इसके करस्पॉन्डिंगली इनकी स्ट्रक्चर क्या होगी, ठीक। ये कॉमन वैलेंसी है, ये कॉमन ऑक्साइड्स हैं, वो इवन नंबर में होना अनकॉमन है, ठीक है, लेकिन फिर भी इस टाइप के भी ऑक्साइड्स एग्जिस्ट करते हैं, ठीक। तो ये मैंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया कि इनको मैंने कॉमन क्यों बोला है, ठीक है। वन थ्री फाइव सेवन इस टाइप के ही कंपाउंड्स मोस्टली एग्जिस्ट क्यों करते हैं। आप लोग क्या है, आप लोग अगर हेलोजन्स के कुछ पर्टिकुलर कंपाउंड को और स्टडी करोगे तो आप लोग देखोगे कि आई एफ फाइव एग्जिस्ट करता है, आई एफ सेवन एग्जिस्ट करता है, लेकिन आई एफ सिक्स एग्जिस्ट नहीं करता, क्यों? आई एफ फोर एग्जिस्ट नहीं करता, क्यों? तो इसका जवाब है अपने पास, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं करता? क्योंकि वही बात है ना, यहाँ पे सेवन इसकी कॉमन वैलेंसी है तो उसमें बना सकता है, ठीक है। पाँच इसकी कॉमन वैलेंसी है तो इस सिचुएशन में वो पाँच बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। लेकिन छः वाला सीन नहीं है यहाँ पर, ठीक है। या तो उसके पास डायरेक्टली पाँच अनपेड इलेक्ट्रॉन है, या डायरेक्टली सात अनपेड इलेक्ट्रॉन है, या फिर तीन है, चार या छः नहीं है, ठीक है। इसलिए ये प्लस सिक्स होना, प्लस फोर होना, या वैलेंस कोवैलेंसी इसकी छः या चार या दो होना, ये कॉमन नहीं होता है हेलोजन्स के लिए, ठीक है। तो इसीलिए I F six, I F four, I F two वगैरह एग्जिस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। ये इसकी कॉमन वैलेंसी के अगेंस्ट जा रहे हैं, इसलिए नहीं एग्जिस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ जान लेने के बाद मैं अभी आप लोगों से वापस स्ट्रक्चर वाले पार्ट पे आता हूँ, ठीक है। ये मैं केमिकल बॉन्डिंग वाले प्रॉपर्टी बेसिस वाले पॉइंट पे चला गया था, दोबारा से मैं स्ट्रक्चर वाले पॉइंट पे आता हूँ, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग इनको डिस्कस करूँगा। <clears throat> हाँ भाई, C L two O seven की अगर बात करें तो क्लोरीन का जो यहाँ पे इसकी जो स्ट्रक्चर होती है, बस मैं जल्दी जल्दी बना दे रहा हूँ। C L double bond O double bond O double bond O, और आपस में बीच में इनके पास <clears throat> आपस में बीच में इनके पास एक ऑक्सीजन होगा, C L oxygen C L, ये वाली बॉन्डिंग होगी, ठीक है। क्लोरीन का बॉन्ड पेयर चार है, हाइब्रिडाइजेशन इसकी एस पी थ्री है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है इसके अबाउट, ठीक है। यहाँ भी इसकी हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री और टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है। अब जब C L two O five बनाने की स्ट्रक्चर आएगी तो दोनों तरफ से एक एक ऑक्सीजन आप लोग कम कर देना, उसकी स्ट्रक्चर मैं यहाँ बना दे रहा हूँ, सी एल ओ सी एल, ठीक है। एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, दूसरा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और एक एक लोन पेयर बचा हुआ है, ठीक है। C L two O three की स्ट्रक्चर बनाने की बात आएगी तो आप लोग जो है दूसरा डबल बॉन्ड इधर से भी और इधर से भी दोनों तरफ से कम कर देना और दो दो लोन पेयर दिखा देना, ठीक है। इसमें क्या होता था कि क्लोरीन के पास आउटरमोस्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन थे, इस ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया और बाकी तीन ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाने में छः इलेक्ट्रॉन यूज़ हो गए, तो छः इलेक्ट्रॉन ये वाले और सात ये, छठ सातवां ये, ठीक है। फिर उसके बाद दो दो के लोन पेयर बचाते चले जाओ।
सी एल टू ओ के केस में तो आप कह सकते हो कि ऑक्सीजन सेंट्रल एटम है, ठीक है, ये साइड वाले दोनों ऑक्सीजन भी नहीं बचेंगे, ठीक है, तो बीच वाला ऑक्सीजन बस रहेगा, यहाँ पे इसके about C L double bond ये वाला सीन रहेगा, ठीक है, सी एल, सॉरी ऑक्सीजन के अबाउट सी एल और सी एल रहेगा, डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन कोई सा नहीं है, तो ये ऑक्सी एसिड्स ऑफ, ये सॉरी ऑक्साइड्स ऑफ हेलोजन हो गए। सी एल ओ थ्री की बात करें, ठीक है, तो ये और ये जो है इनको हम लोग ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज बोल सकते हैं, ये ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हैं, ठीक है। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज किस सेंस में है, सी एल ओ थ्री की बात करोगे तो क्लोरीन के पास एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है और बाकी जो छः इलेक्ट्रॉन हैं वो तीन ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गए। सी एल ओ टू भी ऑड इलेक्ट्रॉन है, इसके पास एक लोन पेयर है, एक ऑड इलेक्ट्रॉन है और बाकी जो चार इलेक्ट्रॉन हैं वो दो क्लोरीन के साथ डबल बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गए। C L two O six कुछ नहीं, इसी सी एल ओ थ्री का जो है डाइमेरिक फॉर्म है, ठीक है, इसके पास एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, तो यही एक अनपेड इलेक्ट्रॉन ऐसे बना रहा हूँ मैं फ़िलहाल के लिए, इसका एक अनपेड इलेक्ट्रॉन, दूसरे का एक अनपेड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये अनपेड और अनपेड इलेक्ट्रॉन आपस में जोड़ते हुए क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड बन जाता है, यानी आप लोग कह सकते हो सी एल ओ थ्री जो है इस अनपेड इलेक्ट्रॉन की वजह से क्या करता है, डाइमराइज हो जाता है, सी एल टू ओ सिक्स में चला जाता है, जिसकी वजह से ये जो अनपेड इलेक्ट्रॉन है वो भी बॉन्डिंग में चला जाएगा। ये इसकी स्ट्रक्चर हो गई, ठीक है। इस स्ट्रक्चर को चाहो तो आप अच्छे से ऐसे बना सकते हो, ठीक है, क्लोरीन क्लोरीन, इस पर एक डबल बॉन्ड हो, दूसरा डबल बॉन्ड हो, तीसरा डबल बॉन्ड हो, यहाँ एक डबल बॉन्ड हो, दूसरा डबल बॉन्ड हो, तीसरा डबल बॉन्ड हो, ठीक है। तो ये इसकी सी एल टू ओ सिक्स की जो है स्ट्रक्चर हो गई आप लोगों के पास। तो सी एल ओ थ्री और सी एल टू ओ सिक्स, तो C L two O six C L O three का डाइमर है, क्यों है, क्योंकि सी एल ओ थ्री के पास अनपेड इलेक्ट्रॉन था, ये और ये अनपेड इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस की वजह से आप ये भी कह सकते हो कि ये पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। ये जो चीज़ें हैं ये कैसी हैं, पैरामैग्नेटिक है। तो ये ऑक्साइड्स ऑफ हेलोजन हुए, ठीक है। हेलोजन के ऑक्साइड्स के बाद अपने नेक्स्ट ग्रुप के ऑक्साइड्स को डिस्कस कर रहे हैं। अब एक ग्रुप पीछे जाते हुए पहले की तरह, पहले मैंने ऑक्सी एसिड्स में गया था, मैं ऑक्साइड्स के केस में एक ग्रुप पीछे जाते हुए सल्फर के ऑक्साइड्स को डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। सल्फर के ऑक्साइड्स में कुछ ज़्यादा खास अपने पास है नहीं, एस ओ टू है, एस ओ थ्री है, और एस ओ थ्री के केस में ही एक इसका alpha form of S O three बोला जाता है, ठीक है, अल्फा फॉर्म एस ओ थ्री, और एक gamma form of S O three बोला जाता है, ठीक है। एक्चुअली मैं आप लोगों को gamma form of S O three discuss करने के लिए ये करवा रहा हूँ, वरना मैं S O two S O three करवाता ही नहीं आपसे। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही कॉमन स्ट्रक्चर्स हैं और आप लोगों को केमिकल बॉन्डिंग से ही आनी चाहिए। सल्फर के आउटर मोस्ट सेल में छः इलेक्ट्रॉन, <clears throat> दो ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन के साथ दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर दिए गए, इस सराउंडिंग एटम का ऑक्टेट पूरा, ठीक है। यहाँ वाले दो ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन के साथ दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर दिए गए, इसका ऑक्टेट पूरा, और यहाँ पे एक लोन पेयर है, ठीक है। तो इसके बॉन्ड पेयर की बात करोगे तो दो बॉन्ड पेयर है, डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड पेयर काउंट किया जाता है, तो एक बॉन्ड पेयर, दो बॉन्ड पेयर और एक ही है लोन पेयर एक, टोटल तीन, तीन के बेसिस पे इसकी जो हाइब्रिडाइजेशन वगैरह है वो एस पी टू है, ठीक है। <clears throat> गामा और अल्फा एस ओ थ्री क्या होता है? ये जो गामा एस ओ थ्री होता है एक्चुअली ये ट्राइमर ऑफ एस ओ थ्री होता है, ट्राइमर ऑफ एस ओ थ्री, ठीक है। इसको आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो एस ओ थ्री होल थ्राइस या एस थ्री ओ नाइन, ठीक है। <clears throat> एस ओ थ्री होल थ्राइस या S O three S three O nine लिख सकते हो इसे आप लोग, ठीक है। तो गामा एस ओ थ्री तो नॉर्मल मोनोमर है, और नॉर्मल एस ओ थ्री जब भी लिखा रहता है तो हम लोग इस, इस स्ट्रक्चर को डील करते हैं। तो नॉर्मल एस ओ थ्री की स्ट्रक्चर तो होती है कि इसके पास छः लोन पेयर, छः इलेक्ट्रॉन थे, तो पहले तो चार इलेक्ट्रॉन शेयर हुए, इस केस में छः के छः शेयर हो गए, ठीक है। और छः के छः शेयर होकर के इसकी हाइब्रिडाइजेशन वही एस पी टू है, ठीक है। और यहाँ भी हाइब्रिडाइजेशन जो थी वो एस पी टू थी, लेकिन इसकी शेप को आप लोग वी शेप या एंगुलर शेप बोलोगे, जबकि इसकी शेप को आप लोग ट्राइगोनल प्लेनर शेप बोलोगे। और ये इसका ट्राइमर होता है, गामा एस ओ थ्री जो होता है वो ट्राइमर ऑफ एस ओ थ्री होता है, ठीक है। इस केस में ट्राइमराइजेशन कैसे होता है ज़रा हल्का फुल्का सुन लो। एक रखा, ठीक है, एक रख के यहाँ पे मैंने दूसरा रखा, ठीक है, बस जल्दी से सुन लो इस चीज़ को। एक रखा मैंने यहाँ पे, थोड़ा मैंने जानबूझ के अपने हिसाब से एडजस्ट करके रखा उसे, एक दूसरा यहाँ रखा, तीसरा मैंने यहाँ रखा, ठीक है। अब एक्चुअली इसका ट्राइमराइजेशन कैसे होता है कि ये जो सल्फर ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड, पाई बॉन्ड है, इस पाई बॉन्ड को तोड़ के आप आगे वाले सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में कर दो, इस वाले पाई बॉन्ड को तोड़ के आप यहाँ कर दो, इस वाले पाई बॉन्ड को तोड़ के आप यहाँ कर दो, तो इस तरीके से ये ट्राई साइक मतलब एक साइक्लिक फॉर्म में चला जाएगा। और साइक्लिक फॉर्म में जाने के बाद इसकी जो स्ट्रक्चर होगी S double bond O, S double bond O, फिर एस ओ एस, ठीक है, एस ओ एस, फिर उसके ऊपर दो डबल बॉन्ड ओ आएंगे, फिर एस ओ एस, फिर एस ओ एस, और इसके ऊपर भी दो डबल बॉन्ड ओ आएंगे, ठीक है। ये trimer of S, S O three यानी एस ओ थ्री होल थ्राइस की स्ट्रक्चर हो गई। एक बार जेई में ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन जेई में पूछा जा चुका है। और क्वेश्चन था find give the number of S S bond in S O three whole thrice, या था ट्राइमर ऑफ एस ओ थ्री, ठीक है। ट्राइमर ऑफ एस ओ थ्री में number of S S bond पूछा गया था, ठीक है। तो एस एस बॉन्ड का नंबर आप लोग देख रहे हो कि एस और एस का डायरेक्ट बॉन्डिंग तो इसमें किसी में है ही नहीं, इसलिए उसका आंसर था जीरो, ठीक है, जीरो आंसर करना था। तो इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर की वजह से मैंने आप लोगों को ये करवाया है, ठीक है, वरना मैं सल्फर के जो ऑक्साइड्स वगैरह हैं इनको डिस्कस करना ज़रूरी नहीं समझ रहा था, ठीक। चलो इनकी स्ट्रक्चर डिस्कस कर ली। एक मैं जानबूझ के आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है, कि आप लोग जो अच्छा बच्चा है वो करे, जो ना करना चाह रहा है उसको फिर कोई मतलब ही नहीं है ज़्यादा एक्स्ट्रा बताते रहने का।
एनसीईआरटी से या कहीं से भी आप मुझे, ठीक है, कमेंट ज़रूर करना, बताना ज़रूर कि आपने पढ़ा या नहीं पढ़ा। एनसीईआरटी से या कहीं से भी पढ़ते हुए मुझे सिलेनियम ऑक्साइड की स्ट्रक्चर को लेके कमेंट करें, ठीक है। इसकी स्ट्रक्चर को लेके, इसकी खासियत को लेके मुझे कुछ बताएं, ठीक है। इसके बारे में कुछ पढ़ें, चाहे एनसीईआरटी से ऑक्सीजन फैमिली ग्रुप में पढ़ लें, आपको मिल जाएगा, ठीक है, या कहीं और से पढ़ लें। SeO2 की स्ट्रक्चर के बारे में मुझे ज़रूर कमेंट करें, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों से ऑक्सीजन फैमिली के ऑक्साइड्स को डिस्कस किया। अब हम लोग जाएंगे नाइट्रोजन फैमिली की तरफ। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, ऑक्सीजन फैमिली वाले ऑक्साइड्स को डिस्कस करने के बाद मैं अब आप लोगों से नाइट्रोजन फैमिली के ऑक्साइड्स को डिस्कस करूंगा। सबसे पहले नाइट्रोजन को ही डिस्कस करते हैं, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स को। नाइट्रोजन के, के केस में आप लोगों के पास डिफरेंट ऑक्साइड्स के नाम पे एन टू ओ फाइव होता है, ठीक है, एन टू ओ फोर होता है, ठीक है। और एन टू ओ फोर में एक टाइप से आपके साथ अभी डिस्कस कर दूं कि ये डाइमर ऑफ एन ओ टू होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आपके पास एन टू ओ थ्री होता है, एन टू ओ थ्री के बाद आपके पास एन ओ, एन ओ होता है और उसके बाद आपके पास एन टू ओ होता है, ठीक है। ये तीन चार मेन इसके ऑक्साइड्स हैं आपके पास। तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में इस ऑक्साइड में नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव है, इस वाले केस में प्लस फोर है, या यहाँ भी लिखोगे तो प्लस फोर है, बस उसी से डाइमराइज हुआ है। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे प्लस थ्री है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे प्लस टू है और इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस वन है, ठीक है। ये अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको इनकी प्रॉपर्टी के बारे में बता दूं, ठीक है, क्योंकि ये नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स होने, होने के नाते ये एसिडिक हैं। आपको एक जनरल पॉइंट पीरियोडिक में बताया जाता है कि metallic oxides are basic and non metallic oxides are acidic, लेकिन N O and N two O N two O, ठीक है, N O and N two O ये न्यूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं, ठीक है। ये कैसे ऑक्साइड्स होते हैं? न्यूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं, ठीक है। आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अपने पास बहुत ज़्यादा नहीं बल्कि चार ही नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स हैं जो न्यूट्रल होते हैं, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, वरना मेटल्स में भी कुछ कुछ न्यूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं। नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स में अपने पास सी ओ होता है, एन ओ, ये एन ओ होता है, एन टू ओ होता है और वाटर होता है। वाटर उसमें एक लिक्विड केस है और बाकी तीन जो है वो गैसियस केस हैं। और इस टाइप से अपने पास टोटल मिला के चार इसमें न्यूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं नॉन मेटेलिक केस में, याद रख लेना, ठीक है। हाँ, एन टू ओ को आप लोग लाफिंग गैस के नाम से जानते ही हो, ठीक है, लाफिंग गैस, <clears throat> ये लाफिंग गैस है, ठीक। अच्छा, उसके बाद अपने बात करते हैं इनकी स्ट्रक्चर पे, ठीक है। तो स्ट्रक्चर पे अगर मैं आप लोगों के साथ बात करूं तो एन टू ओ फाइव की जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ही सिंपल सी स्ट्रक्चर है, एन डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, ये ऑक्सीजन, ये oxygen, N double bond O.
अच्छा, दूसरी बात क्या है कि नाइट्रोजन सेकंड पीरियड का है, अपनी वैलेंसी एक्स-, एक्सपेंड नहीं कर सकता, अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता, और अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता तो ये बाकी ऑक्सीजन की भरपाई कैसे करता है, बाकी ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा कैसे करता है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर बचा हुआ है वो इसको कोऑर्डिनेट फॉर्म में डोनेट करता है, ठीक है। मतलब मुद्दे की बात ये इसकी स्ट्रक्चर है, बना तो मैंने ऊपर भी दिया, मैं दोबारा बना दे रहा हूँ। ये है इधर कोऑर्डिनेट बॉन्ड और इधर कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ये एन टू ओ फाइव की स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसके बाद आपके पास एन टू ओ फोर की स्ट्रक्चर बनाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो एन टू ओ फोर की स्ट्रक्चर के नाम पर, अच्छा अगर मैं हल्का फुल्का छोटे मोटे पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करते चलूँ तो मैं आपको बताना पसंद करूँगा कि एन टू ओ फाइव बनता कैसे है। एन टू ओ फाइव जो होता है वो एनहाइड्राइड ऑफ एच एन ओ थ्री है। एनहाइड्राइड का मतलब क्या होता है, जिसका पानी सोख लिया गया हो, पानी छीन लिया गया हो, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एच एन ओ थ्री के अंदर अगर आप लोग पी फोर ओ टेन मिला देते हैं, पी फोर ओ टेन एक बहुत ज़बरदस्त डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, ठीक है, बहुत ज़बरदस्त पानी खींचने वाला एजेंट है, ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में भी पानी खींचने के लिए पी फोर ओ टेन वगैरह का यूज़ किया जाता है। पी फोर ओ टेन एक बहुत ज़बरदस्त डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, ठीक है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट। तो ये भाई साहब क्या करता है, एच एन ओ थ्री का पानी छीन लेता है और एच एन ओ थ्री का पानी छीनता है तो उसके बदले में एन टू ओ फाइव दे देता है, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, इसके पास एक के पास तो एक ही एच है, तो पानी छीनने के लिए आप लोगों के पास दो एच एन ओ थ्री लेने होंगे और दो एच एन ओ थ्री का दो एच और एक ओ कम हो जाएगा। दो एच और एक ओ कम होने के बाद आपके पास बचेगा एन टू ओ फाइव, ठीक है। तो अगर इस कोई इसको बनाने की बात करे कि एच एन ओ थ्री को बनाया कैसे जाता है, तो इसका सीधा सा जवाब है कि आप एच एन ओ थ्री को पी फोर ओ टेन के साथ रख लो, गर्म कर लो, ठीक है। पी फोर ओ टेन एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, पानी सोख लेगा, पानी सोखेगा तो बदले में एन टू ओ फाइव बचेगा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, अब मैं एन ओ टू की स्ट्रक्चर आपके साथ डिस्कस कर दे रहा हूँ। पहले एन ओ टू के अंदर आपके पास नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के बाद एक तरफ आपके पास जो है ये एक डॉट है, ठीक है, और एक तरफ आपके पास डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, ठीक। चलो पहले मैं आपसे नॉर्मल बात करता हूँ। नाइट्रोजन के आउटरमोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? पाँच इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है, और इधर एक ऑक्सीजन है आपके पास और इधर एक दूसरा ऑक्सीजन है, ठीक है। तो एक तरफ या तो आप ऐसा करो कि मैं इस इलेक्ट्रॉन की और इस इलेक्ट्रॉन की इक्वल शेयरिंग कर दूँ, इक्वल शेयरिंग करने से इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा हो गया, ठीक है, इस ऑक्सीजन नाइट्रोजन के बाद सात हो गए, ठीक है। तो अगर मैं ये सोच के चलूँ कि चलो अब इसके साथ भी इक्वल शेयरिंग कर देते हैं, इसका भी ऑक्टेट पूरा कर देते हैं, तो अगर मैं ऐसा सोच के चलूँगा तो इसके पास अब बीच वाले नाइट्रोजन के पास अब नौ इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं, और नाइट्रोजन जो है कुछ भी करके अपनी वैलेंसी एक्सपेंड नहीं कर सकता, आठ से ऑक्टेट एक्सपेंड कर ही नहीं सकता। जबकि इस सिचुएशन में इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है? नौ इलेक्ट्रॉन है। तो इसकी जो स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसे बनाई जाती है, यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहाँ पे भले ही सेंट्रल एटम का ऑक्टेट इनकम्प्लीट रह जाए, ठीक है, इनकम्प्लीट ही रह जाएगा, लेकिन नाइट्रोजन अपना लोन पेयर इसको डोनेट करते हुए दिखाओगे, इक्वल शेयरिंग के थ्रू नहीं दिखाओगे। तो जब डोनेट करते हुए दिखाओगे तो ऐसा करने से इस ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट पूरा हो गया, इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा हो गया, बीच वाले का नहीं पूरा हुआ। ये इसी झटपटाहट में कि इसका ऑक्टेट भी पूरा नहीं है और साथ ही साथ इसके पास ऑड इलेक्ट्रॉन भी बचा हुआ है, तो इसी झटपटाहट में ये जो भाई साहब है, ठीक है, ये भाई साहब एन डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ये ऑड इलेक्ट्रॉन, ये दूसरा डबल बॉन्ड ओ, चलो मैं पहले कोऑर्डिनेट दिखा दे रहा हूँ, यहाँ डबल बॉन्ड ओ दिखा दे रहा हूँ और यहाँ डॉट, ठीक है। तो इन दोनों डॉट और डॉट के थ्रू इनको आपस में जोड़ा गया है, ये जुड़ जाते हैं, मतलब जोड़ा नहीं गया, जुड़ जाते हैं, डाइमराइज कर जाते हैं, ठीक है। एन ओ टू भाई साहब जो है उसकी एक झटपटाहट है, एक तो उसका ऑक्टेट पूरा नहीं है, दूसरा उसके पास ऑड इलेक्ट्रॉन है, तो उस ऑड इलेक्ट्रॉन का सहारा लेते हुए और अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए, ठीक है, ये इन दो इलेक्ट्रॉन ऑड इलेक्ट्रॉन के थ्रू जुड़ते हुए आपस में कन्वर्ट हो जाते हैं किसके अंदर, एन टू ओ फोर में। तो एन टू ओ फोर कैसे बनेगा ये कोई पूछे तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको बस इतना ही तो बोलना है कि ये एन ओ टू का डाइमर है। इसकी स्ट्रक्चर क्या है वो तो ऐसे ही बन गई, हमें बिना कुछ किए इसकी स्ट्रक्चर मिल गई, ठीक है। फिर भी एक बार के लिए मैं यहाँ पे इनकी स्ट्रक्चर्स को दोबारा लिख देना चाहूँगा। इसकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होती है, एक तरफ डबल बॉन्ड हो, एक तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो, ठीक है, और एक ऑड इलेक्ट्रॉन। इसकी स्ट्रक्चर में एन और एन के बीच में बॉन्ड होता है, फिर डबल बॉन्ड ओ होता है, डबल बॉन्ड ओ होता है, ठीक है, और यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड ओ और दूसरी तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड ओ, ठीक है। उसके बाद मैं एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, लेकिन पहले आप ये उतार लें। हाँ भाई, हालांकि एक छोटी सी चीज़ मुझे यहाँ पे आप लोगों के साथ और डिस्कस कर लेनी चाहिए थी, ठीक है, और वो है कि जो एन ओ टू होता है ये ब्राउन कलर गैस होती है, ठीक है, ब्राउन कलर की होती है ये गैस, और ब्राउन कलर गैस होने के साथ साथ ये बनाया कैसे जाता है, ठीक है। तो आगे मैं रिएक्शन पार्ट में आप लोगों के साथ हीटिंग इफेक्ट में एक रिएक्शन डिस्कस करूंगा, तो अभी मैं बस उसको लिख के छोड़ दे रहा हूँ कि लैब में लेड नाइट्रेट को आप लोग गर्म करते हो, लेड नाइट्रेट को गर्म करने से उसमें P B O plus N O two, ठीक है, मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ टू एन ओ टू, ठीक है, प्लस हाफ ओ टू। तो यहाँ पे एन ओ टू गैस जो बनी वो अपने मेन काम की है। तो आप लोग लैब में अगर कल को बोला जा रहा है कि एन ओ टू कैसे प्रिपेयर करोगे, तो आप बताना कि लेड नाइट्रेट को गर्म करने से पी बी ओ बनेगा प्लस एन ओ टू बनेगा प्लस हाफ ओ टू बनेगा, ठीक है। तो ये चीज़ एन सी आर टी वगैरह में दी हुई भी है और जनरल मेथड है ये, और इसको मैं हीटिंग इफेक्ट में डिस्कस भी करूँगा। तो अभी आप लोगों के नाम भी समझ में आ रहा है तो भी आप लोग बस फिलहाल के लिए याद कर लो कि एन ओ टू बनाना है तो इसको गर्म कर लो, किसको, लेड नाइट्रेट को। एन टू ओ फोर बनाना है तो आपको कुछ करना ही नहीं, एन ओ टू का डाइमर हो जाएगा। एन टू ओ फाइव बनाना है तो आप एच एन ओ थ्री का पानी खींच लो।
अब बात आती है एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर को लेके, ठीक है। तो एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर को लेके ऑब्वियस सी बात है, अगर बच्चा पहली बार इसको ड्रॉ करने की सोचेगा तो वो सिमेट्रिक सिटी रख, सिमेट्रिक सोचेगा। सिमेट्रिक के नाम पे क्या सोचेगा कि एन टू ओ फाइव में जो बगल, अगल बगल वाले नाइट्रोजन के पास जो डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन थे वो उनको कम हटा देगा, ठीक है, या कोऑर्डिनेट बॉन्ड में जो ऑक्सीजन थे उनको हटा देगा और ये स्ट्रक्चर के बारे में सोचेगा, ठीक है। एन डबल बॉन्ड ओ, इसके पास अपना लोन पेयर, इसके पास अपना लोन पेयर, और बीच में एन ओ एन बॉन्ड के बारे में सोचेगा, ठीक है। तो इस टाइप की स्ट्रक्चर को हम लोग symmetric structure of N O two बोलते हैं, ठीक है, sorry symmetric structure of N two O three बोलते हैं। एक्चुअली एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर को लेके साइंटिस्ट लोगों का मानना है कि इसकी दोनों स्ट्रक्चर पॉसिबल है। दोनों स्ट्रक्चर में क्या है, एक तो इसकी सिमेट्रिक स्ट्रक्चर ऑफ बताई जाती है, ठीक है, सिमेट्रिक स्ट्रक्चर तो ये है, ठीक है, लेकिन इसकी जो मेन एग्जिस्टेंस है वो इसकी एनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर में है, ठीक है। मानना दोनों है, साइंटिस्ट लोगों का मानना है कि इसकी दोनों स्ट्रक्चर है, सिमेट्रिक स्ट्रक्चर भी है और एनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर भी है, और इसकी कॉमन एग्जिस्टेंस जो है वो एक्चुअली इसकी एनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर में ही है, ठीक है। तो बच्चे सोचते इसके बारे में हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे वही है सचेत करना चाहूँगा, धोखा वाली बात नहीं है, मैं सचेत करना चाहूँगा कि ये स्ट्रक्चर नहीं होती, ठीक है। एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर ये नहीं होती है, ठीक है, या इसकी ये स्ट्रक्चर में नहीं बल्कि दूसरी स्ट्रक्चर में मेन एग्जिस्टेंस होता है एनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर में। एनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर को आप लोग ऐसे मान के चलो कि एन और एन के बीच में डबल बॉन्ड है, फिर एक डबल बॉन्ड ओ है, दूसरा डबल बॉन्ड ओ है, ठीक है, और उसके बाद आपके पास एक सिर्फ एक साइड वाले नाइट्रोजन के साथ नाइट्रोजन ऑक्सीजन के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, दूसरे साइड वाले के पास कुछ नहीं है। बीच में ऑक्सीजन होने की बजाय वो साइड वाले ऑक्सीजन के नाइट्रोजन के साथ है। जैसे एक स्ट्रक्चर हमारे पास ऐसे धोखा वाला केस आया था H two S two O five कि ऑक्सीजन बीच में नहीं था बल्कि साइड वाले सल्फर में था। इसी तरीके से ये फिर एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो आपको धोखा दे सकता है और वो धोखा हमें नहीं खाना है। मैं पहले ही आपको सचेत कर दे रहा हूँ कि इसमें आपके पास दो टाइप की स्ट्रक्चर डिस्कस की जाएगी, सिमेट्रिक स्ट्रक्चर और unsymmetric structure. Symmetric structure of N two O three में एन ओ एन बॉन्डिंग होगी और एनसिमेट्रिक के हिसाब से ये बॉन्डिंग होगी, ठीक है। और साइंटिस्ट लोगों का मानना ये भी है कि मानना क्या है, इसकी मेन एग्जिस्टेंस वो इसी फॉर्म में लेते हैं, ठीक है। मेन एग्जिस्टेंस वो जो है वो इसकी इसी फॉर्म में मानी जाती है, ठीक है। किस फॉर्म में? एनसिमेट्रिक फॉर्म में। तो एक बार जेई में क्वेश्चन आ चुका है, पिछले तीन चार साल पहले या चार पाँच साल पहले का ही क्वेश्चन है, आपसे नाइट मल्टीपल ऑप्शंस में था वो क्वेश्चन, ऑप्शन दिए हुए थे और बोला गया था किस किस केस में नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड प्रेजेंट है, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में। तो उसका ये एक आंसर था, एन टू ओ थ्री एक आंसर था। लोगों ने ये वाला स्ट्रक्चर अगर लगाना, ये वाली स्ट्रक्चर अगर अज्यूम की होगी तो उन्होंने वो ऐसा आंसर नहीं दिया होगा जो कि ये गलत है, ठीक है। इसके अंदर नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं एन ओ की। अच्छा, एन टू ओ थ्री बनेगा कैसे, ठीक है। जब बाकियों की बात करें तो एन टू ओ थ्री को बेचारे को काई काई छोड़ दें, तो मैं आपको बताना चाहूँगा N O plus N O two को अगर आप लोग माइनस वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे यूज़ लेते हैं, मिलाते हैं, ठीक है, एन ओ और एन ओ टू को माइनस वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस में मिलाते हैं, एन सी ई आर टी में दिया हुआ है, या आप कह दो आप टू फिफ्टी केल्विन पे अगर आप मिलाते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में N O and N O two मिल करके N two O three form करते हैं, ठीक है। N O plus N O two at mixing, mixing at minus one hundred twenty, one hundred twenty degree Celsius और टू फिफ्टी केल्विन टेम्परेचर, ठीक है, N O and N O two gives N two O three. तो ये हमें एन टू ओ थ्री देगा। एन टू ओ थ्री की स्ट्रक्चर को लेके वही है, हमें ध्यान रखना है कि ये वाली स्ट्रक्चर ना होकर के इस वाली स्ट्रक्चर को मेन मानना है, ठीक है। एन टू ओ थ्री की, की ये मेन स्ट्रक्चर है जो इसकी अनसिमेट्रिक स्ट्रक्चर कहलाती है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बात करें एन ओ की, ठीक है, तो एन ओ न्यूट्रल ऑक्साइड है, ये तो मैंने बता ही दिया। स्ट्रक्चर की बात इसमें कर नहीं सकते क्योंकि दो एटम या डाई एटॉमिक स्पीसीज की स्ट्रक्चर कहाँ से बनाएंगे। स्ट्रक्चर के नाम पे कम से कम तीन एटम तो होने चाहिए ना, ताकि हम बता पाएँ कि वो लीनियर है, एंगुलर है, ट्राइगोनल प्लेनर है, कैसा है। दो या दो से ज़्यादा एटम होने चाहिए ना, सॉरी दो से ज़्यादा एटम रहे ना, कम से कम तीन रहे या तीन से ज़्यादा रहे। दो एटम है तो दो एटम में मैं क्या उसकी ज्योमेट्री बताऊंगा। दो एटम तो आपको पता ही है कि एक पर्टिकुलर टाइप की अरेंजमेंट, डिफरेंट अरेंजमेंट तो कुछ ले ही नहीं सकते ना, ठीक है। तो एन ओ एक नॉर्मल न्यूट्रल ऑक्साइड है। हाँ, इसको बनाया कैसे जाता है उसको अगर सुनना है तो जान लो, ठीक है। जो फेरस आयन होता है, ठीक है, मैं आप लोगों से बार-बार एक ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स की बात किया हूँ कभी, ठीक है। तो फेरस आयन जो अपने पास होता है, फेरस आयन को अगर नाइट्रेट या नाइट्राइट आयन मिले, ठीक है, मैं ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स पे आप लोगों को और ब्राउन रिंग टेस्ट पे आप लोगों को एक शॉर्ट नोट लिखाऊंगा आगे चल के, इसलिए आ-, यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं लिखा रहा, बस आप अपनी कॉपी पे लिखते चले जाएं। फेरस आयन नाइट्रेट और नाइट्राइट आयन के साथ मिलकर एसिडिक कंडीशन में एक गैस जनरेट करता है, कौन सी, एन ओ, ठीक है, एन ओ गैस जनरेट करता है, एन ओ गैस रिलीज करता है, ठीक है। तो फेरस आयन नाइट्रेट या नाइट्राइट आयन के साथ जुड़ता है या रिएक्ट करता है तो हमारे को एन ओ गैस मिलती है। इस रिएक्शन के ऊपर मैं अच्छा खासा लेक्चर लूँगा। हमारा एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स को डिस्कस करना, ब्राउन रिंग टेस्ट को डिस्कस करना। एन टू ओ फाइव की स्ट्रक्चर को अगर डिस्कस करना चाहते हो, ठीक है, तो एन टू ओ फाइव की जो स्ट्रक्चर होती है मेरे प्यारे बच्चों, उसमें नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड मान के चलो, और जो साइड में ये ऑक्सीजन बैठा हुआ है ये मान के चलो कि ये अपना कोऑर्डिनेट फॉर्म में अपना इलेक्ट्रॉन जो है वो इस ऑक्सीजन को दे दे रहा है, ठीक है। या आप ऐसे दिखा सकते हो, आपको पता होना चाहिए कि आप कोऑर्डिनेट बॉन्ड को जब नॉर्मल बॉन्ड से दिखाते हो तो जो दे रहा होता है उस पर प्लस दिखाना होता है, जो ले रहा होता है उस पर माइनस दिखाना होता है, ठीक है। तो आप जब इसको ऐसे दिखाओगे, तो इस पर माइनस दिखाओगे, इस पर प्लस दिखाओगे। हाँ, इसकी आप दूसरी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो। इस इलेक्ट्रॉन को कह सकते हो कि बॉन्ड बनाने में चला गया, तो आगे वाला इलेक्ट्रॉन जो है वो नाइट्रोजन के पास चला गया, तो N double bond N double bond O. अब इसके ऊपर यहाँ प्लस होगा, इसके ऊपर दो लोन पेयर होंगे और माइनस फॉर्मल चार्ज होगा, और ऑक्सीजन पे अब कोई फॉर्मल चार्ज नहीं होगा क्योंकि वो जब इधर जाएगा, इलेक्ट्रॉन देने जाएगा, तो इसका माइनस चार्ज कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये न्यूट्रल था तो उसके ऊपर माइनस आ जाएगा। तो N two, N two O की ये दोनों स्ट्रक्चर है, चाहे आप ये बना के आना चाहे ये बना के आना, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है क्योंकि ये दोनों एक दूसरे की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास आपके लिए नाइट्रोजन के केस में जो डिफरेंट ऑक्साइड्स हैं उनकी स्ट्रक्चर हो गई, ठीक है। इसके बाद मैं आप लोगों से फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स की स्ट्रक्चर डिस्कस कर रहा हूँ। नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स के बाद अपने जो है फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स को डिस्कस करते हैं। फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स में आपके पास एक पी फोर ओ सिक्स होता है, एक पी फोर ओ टेन होता है। इनको कैसे याद रखना है? इनको याद रखने के लिए आप लोग फॉस्फोरस, फॉस्फोरस, फॉस्फोरस और फॉस्फोरस, चार फॉस्फोरस को आप लोग वो स्क्वायर के चार कोनों पे मान के चलो, जैसे बोरेक्स में मान के चले थे, ठीक है। फिर इनके बीच में एक एक ऑक्सीजन आप लोग भर दो, ठीक है। पी और पी के बीच में एक एक ऑक्सीजन भर दो, चार ऑक्सीजन यूज हुई, अभी भी दो ऑक्सीजन बच रही है, ठीक है। अब आप लोग क्या करो, इन ऑक्सीजन को आमने सामने वाले फॉस्फोरस के बीच में भर दो, पी और ओ एंड पी, ठीक है। इस तरीके से इसको भी आमने सामने वाले के बीच में भर दो, ठीक है। तो अगर इस तरीके से जब आप लोग इसके आमने सामने भरेंगे, ठीक है, तो आप ये मान के चलो कि ये पी ओ पी, ठीक है, <clears throat> इसमें क्या है, P O P, P O P, P O P and P O P bond इधर हो गए, एक पी ओ पी बॉन्ड आगे से है, एक बॉन्ड पीछे से है, ये बोर्ड के आगे से है तो ये बोर्ड के पीछे से है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग केज लाइक स्ट्रक्चर बोलेंगे, ठीक है। <clears throat> इसकी जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर की अगर कल को खासियत बतानी हो तो इसकी खासियत ये है कि एक केज लाइक स्ट्रक्चर है पी फोर ओ सिक्स की। पी फोर ओ टेन की अगर बात करें हम लोग, ठीक है, तो फॉस्फोरस की जनरल वैलेंसी या तो तीन होती है, जैसे P C L three five में देखते हो, या फाइव होती है, ठीक है, या तो तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, या अगर वो एस वाला इलेक्ट्रॉन आप डी में भेज दोगे तो पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। तो जनरल वैलेंसी या तो इसकी तीन होती है या इसकी जनरल वैलेंसी पाँच होती है। इसके बेसिस पे पी फोर ओ टेन की जो स्ट्रक्चर आप बनाओगे, इसमें बस यही फ़र्क है कि यहाँ पे ये वाले ने फॉस्फोरस ने तीन तीन बॉन्ड बनाए हुए थे, इसमें फॉस्फोरस पाँच बॉन्ड बनाएगा। पहले तो आप लोग इस पी फोर ओ टेन के नाम पे भी पहले पी फोर ओ सिक्स ही बना लो, ठीक है। पहले तो आप लोग यही काम कर लो, इसके अंदर P O P, P O P, P O P, P O P और आगे से पी ओ पी और इस तरह से पीछे से पी ओ पी बॉन्ड इसमें कवर कर दो। ये तो पी फोर ओ सिक्स हुआ।
अब पी फोर ओ सिक्स के बाद जो आपके पास चार ऑक्सीजन बच रहे हैं, उन चार ऑक्सीजन को आप बाकी जो चार फॉस्फोरस हैं उन सब के साथ डबल बॉन्डेड फॉर्म में ऑक्सीजन जोड़ के दिखा दो। तो इस तरीके से इस फॉस्फोरस के पाँच बॉन्ड, यहाँ पाँच बॉन्ड, वहाँ पे हर किसी के तीन तीन बॉन्ड। तो ये पी फोर ओ सिक्स की स्ट्रक्चर हो गई और ये इधर वाली जो है पी फोर ओ टेन की स्ट्रक्चर हो गई। इनकी स्ट्रक्चर की खासियत क्या है कि इनकी स्ट्रक्चर केज लाइक स्ट्रक्चर कहलाएगी, ठीक है। इनके बीच में एक ये पिंजरा टाइप बना हुआ है, ठीक है। ये पी फोर ओ सिक्स और पी फोर ओ टेन की स्ट्रक्चर है। <clears throat> अब नाइट्रोजन फैमिली वाले ऑक्साइड्स को डिस्कस करने के बाद मैं आप लोगों के साथ कार्बन फैमिली के ऑक्साइड्स डिस्कस करना चाहूँगा। हालांकि कार्बन फैमिली के ऑक्साइड्स में कोई ख़ास ऐसे हैं नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग जल्दी से डिस्कस कर ले रहे हैं। एक अपने पास होगा सी ओ, एक अपने पास होगा सी ओ टू, एक अपने पास होता है एक्स्ट्रा, मैं अगर बताने आऊँ तो सी थ्री ओ टू, ठीक है। तो C O, C O two, C three O two. तो कार्बन मोनोऑक्साइड तो वही है दो एटम का, तो इसके बारे में तो मैं आपको क्या ही बताऊं इसकी स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। हाँ ये न्यूट्रल है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया ही था, ठीक है। सी ओ टू की जो स्ट्रक्चर होती है उसकी स्ट्रक्चर आप सभी जानते ही हो। कार्बन जो होता है एक तरफ एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है, दूसरी तरफ दूसरे ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है। एस पी हाइब्रिडाइज्ड होता है, लीनियर होता है और साथ ही साथ किस फॉर्म में होता है, गैस फॉर्म में होता है, ठीक है। सी थ्री ओ टू की अगर बात करें, सी थ्री ओ टू में टोटल मिला के पाँच एटम है, तीन कार्बन के दो ऑक्सीजन के, लेकिन ये पाँच के पाँच एटम एक लाइन में होते हैं, ठीक है। कैसी स्ट्रक्चर रखते हैं, oxygen carbon double bond carbon double bond carbon double bond oxygen, ठीक है। इस कार्बन के हाइब्रिडाइजेशन एस पी, एस पी और एस पी, ठीक है। <clears throat> इसको कार्बन सिस्क्योक्साइड के नाम से जाना जाता है। सी थ्री ओ टू इसका फॉर्मूला है और पांचों के पांचों एटम जो होते हैं वो लीनियर फॉर्म में होते हैं, ठीक है। अब ये कोटा साइड वगैरह वाले जो टीचर हैं वो यहीं नहीं रुकते, फिर एक क्वेश्चन इसमें ज़बरदस्ती और डाल देते हैं, ठीक है। आपको सीट में, बुकलेट वगैरह में इसके बनाने से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन अक्सर मिल जाता है, ठीक है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए या कंपटीशन की तैयारी करने वाली सीट में आपको ये क्वेश्चन इसको बनाने से रिलेटेड मिलेगा, ठीक है। उसको कैसे बनाया जाता है मैं खुद ही आपके साथ डिस्कस करके आपका सर दर्द पहले ही ख़त्म कर दे रहा हूँ, वरना आप लोग बाद में आके मेरा सर खाओगे कि कैसे बनाया गया, ठीक है। आपके पास एक एसिड है मेलोनिक एसिड, एक मेलोनिक एसिड होता है, ठीक है। इस मेलोनिक एसिड को आप लोग गर्म करते हो के एच एस ओ फोर के साथ, ठीक है। के एच एस ओ फोर क्या है, ये भी एक बहुत अच्छी किस्म का डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, ठीक है। आपको मैं बताना चाहूँगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत सारी ऐसी स्पीसीज हैं जिनको हम डिहाइड्रेटिंग एजेंट की फॉर्म में यूज़ करते हैं। पी फोर ओ टेन को करते हैं, ठीक है, के एच एस ओ फोर को करते हैं, concentrated H two S O four को करते हैं, ठीक है, S O C L two को करते हैं, Z N C L two को करते हैं। अलग अलग जगह अलग अलग पर्पज़ से उनकी पावर वगैरह के अकॉर्डिंग, प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम लोग अलग अलग डिहाइड्रेटिंग एजेंट यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन कई सारे डिहाइड्रेटिंग एजेंट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हमें अलग यूज़ करने होते हैं।
के एच एस ओ फोर भी एक बहुत अच्छी किस्म का डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, पानी खींच लेगा, ठीक है। ये पानी खींचने के नाम पे क्या करता है, मेलोनिक एसिड क्या होता है, इसके इसके सी ओ एच और सी ओ एच के बीच में एक सी एच टू होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये ओ एच इस बीच वाले सी एच टू ग्रुप का एक एच हटा देगा, तो ये ओ एच और ये एच वाटर की फॉर्म में निकलेगा। ये ओ एच और ये जो दूसरा बचा हुआ हाइड्रोजन है वो ये ओ एच के साथ एच के साथ वाटर बनाते हुए निकल जाएगा, ठीक है। तो ये ओ एच और एच जाने से यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, इसका ओ एच और एच जाने की वजह से यहाँ पे जो है डबल बॉन्ड आएगा, और अल्टीमेटली आपके पास कैसी स्ट्रक्चर निकल कर आएगी, ये वाली स्ट्रक्चर आपके सामने निकल कर आएगी सी थ्री ओ टू की स्ट्रक्चर, ठीक है। अच्छा, सी थ्री ओ टू की स्ट्रक्चर और इसको बनाने के बारे में बता करके कि मेलोनिक एसिड को के एच एस ओ फोर के साथ डिहाइड्रेट करके आप लोग सी थ्री ओ टू बनाते हो, ये अपनी कॉपी पे नोट कर लेना, ठीक है। फिर मैं आप लोगों के साथ एक क्वेश्चन और डिस्कस करने जा रहा हूँ, और वो क्वेश्चन है एस आई ओ टू की स्ट्रक्चर। अभी पिछली क्लास में ही सिलिकेट्स वगैरह में ही इनडायरेक्टली हमने एस आई ओ टू पढ़ा था, और वहाँ मैंने बताया था कि एस आई ओ टू को एक्चुअली लिखा जाना चाहिए S I O two whole N, ये एक नेटवर्क सॉलिड होता है, ठीक है। देखो एस आई ओ टू इस फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि केमिकल बॉन्डिंग में आपको बताया जाता है कि एटम का साइज बढ़ने पे उसके मल्टीपल बॉन्ड बनाने की कैपेसिटी कम हो जाती है, ठीक है। आपसे बार बार 11th के केमिकल बॉन्डिंग वगैरह में पूछा जाता था कि सी ओ टू गैस है, एस आई ओ टू सॉलिड है, ऐसा क्यों, ठीक है। ऑक्सीजन गैस है, सल्फर सॉलिड है, ऐसा क्यों? नाइट्रोजन गैस है, फॉस्फोरस सॉलिड है, ऐसा क्यों, ठीक है। तो इन सब का रीज़न एक ही होता था, ठीक है, कि नाइट्रोजन हुआ, ऑक्सीजन हुआ, कार्बन हुआ, ये छोटे साइज़ के एटम है, और छोटे साइज़ के एटम है तो ये अपनी वैलेंसी पूरा करने के लिए अलग-अलग से जुड़ने की ज़रूरत नहीं होती, ये मल्टीपल बॉन्ड बना के आपस में ही छोटे-छोटे ग्रुप में अपनी वैलेंसी पूरी कर लेते हैं, और छोटे-छोटे ग्रुप में वैलेंसी पूरी कर लेते हैं तो इनको कईयों से नहीं जुड़ना पड़ता, और कईयों से नहीं जुड़ना पड़ता, छोटे-छोटे डिस्क्रीट मॉलिक्यूल बनाएंगे, तो जब छोटे-छोटे और डिस्क्रीट मॉलिक्यूल बनेंगे तो वो तो हवा में ही उड़ेंगे ना, ठीक है, वो तो गैस बन के ही ना उड़ेंगे। लेकिन दूसरी तरफ सिलिकॉन के साथ क्या प्रॉब्लम है, सल्फर के साथ क्या प्रॉब्लम है, फॉस्फोरस के साथ क्या प्रॉब्लम है कि इनके जो एटम्स हैं वो बड़े साइज़ के हैं और मल्टीपल बॉन्ड नहीं बना पाएंगे, ठीक है, और मल्टीपल बॉन्ड बनाने की उनकी कैपेसिटी नहीं होती, इसलिए उनको अपनी वैलेंसी पूरी करने के लिए कई एटम से जुड़ना पड़ता है। एक एटम ट्रिपल बॉन्ड बना के एक ही के साथ वैलेंसी पूरी कर ले, और वहीं एक एटम अपना ट्रिपल बॉन्ड ना बना पाएगा तो उसको तीन अलग-अलग एटम के साथ सिग्मा बॉन्ड बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब कईयों से जुड़ना पड़ेगा। जैसे सी ओ टू में कार्बन ने दो ऑक्सीजन से जुड़ा, उसका काम ही खत्म हो गया, ठीक है। एस आई ओ टू में क्या है, सिलिकॉन अपने एक ऑक्सीजन से नहीं, ती-, दो से नहीं बल्कि चार से जुड़ता है सिंगल बॉन्ड बनाते हुए, ठीक है। अब जब ऑक्सीजन के साथ एक ही जुड़ेगा तो इस ऑक्सीजन को भी आगे कहीं जुड़ना पड़ेगा अपनी वैलेंसी पूरी करने के लिए, ये फिर किसी सिलिकॉन से जुड़ेगा, ये सिलिकॉन फिर किसी ऑक्सीजन से जुड़ेगा, ठीक है। तो इस टाइप से इनकी जो ये सिलिकॉन ऑक्सीजन सिलिकॉन का जो बॉन्ड है वो एक टाइप से चलता ही चला जाएगा, ठीक है। और इसी के चलते सिलिकॉन की जो हाइब्रिडाइजेशन है वो एस पी थ्री बताई जाएगी यहाँ पे, जबकि कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन जो है वो एस पी है। ये टेट्राहेड्रल है, इसकी स्ट्रक्चर क्या बताई जाती है कि ये एक नेटवर्क सॉलिड है। तभी तो हम लोग कल भी बोल रहे थे लास्ट लेक्चर में कि ये इसका actual formula S I O two whole N होना चाहिए। ये एक नेटवर्क सॉलिड है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एक सिलिकॉन और दो ऑक्सीजन नहीं है, बल्कि यहाँ बहुत सारे सिलिकॉन हैं, बहुत सारे ऑक्सीजन हैं, और ये S I O two just उसका एक फार्मूला यूनिट है। वो जस्ट हमें एक फार्मूला बता रहा है कि एक सिलिकॉन के रिलेटिवली दो ऑक्सीजन है, ठीक है। तो ये एक नेटवर्क सॉलिड है। तो इस तरीके से मैंने आज आप लोगों के सामने डिफरेंट जो ग्रुप्स के ऑक्साइड्स होते हैं, मैंने उन ऑक्साइड्स को डिस्कस किया है, ठीक है। अब एक क्लास मेरे को लग रहा है और लगेगी, हम लोगों का ये स्ट्रक्चर वाला जो पार्ट है ब्लॉक केमिस्ट्री का वो कंप्लीट हो जाएगा। आज के लिए टाटा, बाय बाय।